ANOKHI RAAT surendra mohan pathak। यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। ऑडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। ANOKHI RAAT surendra mohan pathak। अपनी होने वाली बीवी के अतीत को, उसकी पृष्ठभूमि को देवेंद्र पराशर ने कभी महत्व नहीं दिया था। उसकी निगाह में तो महत्वपूर्ण बात केवल यह थी कि वो उससे दीवानावार मोहब्बत करता था और वो उससे मोहब्बत करती थी। लेकिन फिर एक रात, एक अनोखी रात के बाद उसकी बीवी के अतीत की परतें जब एक एक करके उघड़ी तो जैसे उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। चैप्टर एक। देवेंद्र पराशर कचहरी की इमारत से बाहर निकला। बाहर अंधेरा छा चुका था और ठंडी बर्फीली हवा चल रही थी। अखबार में मौसम का जो पूर्वाभास छपा था उसके अनुसार उस रात शिमला में बर्फ का भीषण तूफान आने वाला था, लेकिन अभी तक उस तूफान के कोई लक्षण वातावरण में प्रकट नहीं हुए थे। कोर्ट में से मजिस्ट्रेट साधारणतया पाँच बजे उठ जाता था, लेकिन उस रोज ऐसा नहीं हुआ था। उस रोज गवाही के लिए उसकी बारी आने तक ही साढ़े छह बज चुके थे। उसने अपने कोट का कॉलर ऊंचा कर लिया और कंपाउंड में उस ओर बढ़ा जिधर खड़ी कई कारों में उसकी फिएट भी खड़ी थी। उसे अपनी खूबसूरत बीवी माया का ख्याल आया। माया से उसकी शादी हुए तीन महीने हुए थे और उन तीन महीनों में वह पहला मौका था जब पराशर वक्त पर घर नहीं पहुंचा था। उसके फ्लैट पर फोन था, लेकिन इत्तफाक से वह फोन पर भी माया को खबर नहीं कर सका था कि उस रोज लौटने में उसे देर हो सकती थी। बेचारी चिंता न कर रही हो मेरी, उसने सोचा। चिंता तो वह जरूर कर रही होगी। ऐसा पहले कभी हुआ जो नहीं था। तभी एक कार की ओट में से एक साया प्रकट हुआ और उसके सामने आ खड़ा हुआ। पराशर ठिठका वर्टिकल बार। वह केवल इतना ही देख पाया कि वह एक लंबा चौड़ा आदमी था। कंपाउंड के नीम अंधेरे में उसे उसकी सूरत दिखाई न दी। क्या है? पराशर तनिक कठोर स्वर में बोला। तुम्हारा नाम देवेंद्र पराशर है? उस आदमी ने पूछा।
हाँ, वह बोला। ठंड इतनी थी कि उस एक शब्द के साथ भी उसके मुंह से ढेर सारी भाप निकली और उसके चश्मे के शीशे धुंधला गए। तुम प्रोफेसर हो? हाँ हाँ। तुम गवर्नमेंट कॉलेज में इतिहास पढ़ाते हो? हाँ भाई। लेकिन क्या बात है? लंबे चौड़े आदमी ने उसके सवाल की ओर ध्यान नहीं दिया। उसने एक और मुंह फेरा और उच्च स्वर में बोला, वीरू, यही है वो आदमी। कार के पीछे से एक आदमी और प्रकट हुआ। क्या बात है? पराशर ने फिर पूछा। अभी मालूम हुआ जाता है, दूसरा आदमी बोला। उसी क्षण कचहरी की इमारत के खुले दरवाजे में से एक हवलदार ने बाहर कदम रखा। उसके एक कदम पीछे हथकड़ियों से बंधा नरेश कुमार चल रहा था। वे दोनों समीप आए तो नरेश कुमार ने पराशर को पहचान लिया। प्रोफेसर साहब, नरेश कुमार नफरत भरे स्वर में बोला, लानत है आप पर। मेरी खातिर जरा सा झूठ बोल देते तो क्या बिगड़ जाता आपका? मेरा तो कुछ न बिगड़ता, पराशर बोला, लेकिन मेरे झूठ बोल देने से तुम्हारा बहुत कुछ बिगड़ जाता। मेरा क्या बिगड़ जाता? यह तुम्हें इस वक्त समझ नहीं आएगा, लेकिन आने वाला वक्त बताएगा कि मैंने झूठ न बोलकर तुम्हारा भला ही किया है। लानत है तुम्हारे ऐसे भले पर जिसकी वजह से मुझे जेल की हवा खानी पड़ने वाली है। इसी में तुम्हारी भलाई है। आए बड़े मेरी भलाई परखने वाले प्रोफेसर, तुम्हारी वजह से मुझे जेल जाना पड़ रहा है। देख लेना तुम्हें पछताना पड़ेगा। शिमले में मेरे बड़े हिमायती हैं। हवलदार ने नरेश कुमार के हाथों में लगी हथकड़ी को एक झटका दिया और कठोर स्वर में बोला, छोकरे, क्या प्रोफेसर साहब को धमकी दे रहा है? ये इसे जो चाहे समझ सकते हैं, नरेश कुमार लापरवाही से बोला। चलो हिलो यहां से। नरेश कुमार और हवलदार परे खड़ी पुलिस की जीप की ओर बढ़ गए। देवेंद्र पराशर ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। नरेश कुमार अभी 19 साल का था और सेकेंड ईयर का विद्यार्थी था। गलत सोहबत की वजह से ही वह अपने आज के अंजाम तक पहुंचा था। उसे मालूम हुआ था कि जो कुछ उसने किया था उसी कॉलेज की एक लड़की की वजह से किया था।
लंबे चौड़े आदमी ने उत्सुक भाव से पराशर से पूछा, क्या किया है इस छोकरे ने? दिनदहाड़े एक दुकानदार का गल्ला लूटने की कोशिश की थी इसने, पराशर ने बताया, किसी छोकरी के साथ ऐश करने के लिए, लेकिन बाद में पकड़ा गया था। वर्टिकल बार। तुमसे क्यों खफा है वो? पकड़े जाने के बाद यह इस बात से साफ मुकर गया था कि इसने दोपहर के समय किसी दुकानदार को चाकू दिखाकर उसका गल्ला लूटा था। इसने कहा था कि उस घटना के समय यह कॉलेज में था और मेरी क्लास में बैठा इतिहास पढ़ रहा था। यह मुझसे अपनी खातिर झूठ बुलवाना चाहता था। अगर तुम कह देते कि उस वक्त यह तुम्हारी क्लास में मौजूद था तो पुलिस उसे छोड़ देती। हाँ, तुमने ऐसा क्यों नहीं कहा? मैं क्यों कहता ऐसा? क्योंकि तुम्हारे ऐसा कह देने से बेचारा जेल जाने से बच सकता है। अभी बच्चा ही तो है वो। मेरे झूठ बोल देने से नरेश इस बार तो बच जाता, लेकिन इस बात से क्या यह कोई सबक लेता? क्या यह सुधरने की कोशिश करता? हरगिज नहीं। सजा पाए बिना छूट जाने को यह अपनी कामयाबी मानता। इसके हौसले बुलंद हो जाते और यह पहले से बड़ा अपराध करने की कोशिश करता। आज इसके हाथ में चाकू लग गया था, कल यह पिस्तौल मुहैया करने की कोशिश करता। आज यह मामूली सजा पाकर छूट जाएगा। कल तक इसने अपने लिए फांसी की सजा का सामान कर लेना था। आग को भड़कने से पहले दबा देना ही समझदारी होती है। बुराई को शुरू में रोकना जरूरी होता है। यह इस बात को आज नहीं समझ सकता, लेकिन आगे चलकर समझ जाएगा कि इसके हक में झूठी गवाही न देकर मैंने इसका भला किया है। शायद तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन तुम लोग कौन हो और मुझसे क्या चाहते हो? तभी वहां से रवाना होने को तत्पर पुलिस की जीप की हेडलाइट की रोशनी उन दोनों आदमियों पर पड़ी। पराशर ने देखा वे दोनों बड़े सलीके के कपड़े पहने हुए थे और बड़े रोबदार लग रहे थे। पराशर सोचने लगा क्या वे सीआईडी के आदमी थे। हम लोग, लंबा चौड़ा आदमी बोला, यह समझ लो कि माया के दोस्त हैं।
तुम लोग मेरी बीवी को जानते हो? बहुत अच्छी तरह से, दूसरा आदमी बोला, क्या माया ने तुम्हें हमारे बारे में कभी नहीं बताया? नहीं। कभी हमारा जिक्र तक नहीं किया। नहीं। यह कैसे हो सकता है? मैं सच कह रहा हूं। आप लोग बराए मेहरबानी मुझे इजाजत दीजिए, मुझे घर पहुंचना है। और पराशर ने अपनी कार की दिशा में कदम बढ़ाया। तभी लंबे चौड़े आदमी ने बिना किसी चेतावनी के एकाएक उस पर प्रहार कर दिया। ठंड से बचने के लिए पराशर ने अपने हाथ ओवरकोट की जेब में डाले हुए थे, इसलिए उस प्रहार से उसका संतुलन बिगड़ गया और वह कंपाउंड की पथरीली जमीन पर धराशायी हो गया। उसका सिर उस कार के एक दरवाजे से टकराया जिसके समीप वे उस वक्त खड़े थे। उसने जल्दी से अपने हाथ अपनी जेबों से बाहर निकाले और उठकर खड़ा हो गया। यह बदतमी यह क्या बदतमीजी है, वह क्रोधित स्वर में बोला। यह बदतमीजी नहीं, लंबा चौड़ा आदमी बोला, हमारे खतरनाक इरादों का एक नमूना है। तुम्हारी बीवी समझती है कि वह हमें घिस्सा दे सकती है, लेकिन हम इतनी आसानी से बेवकूफ बनने वाले नहीं हैं। यह बात तुम अपनी बीवी को अच्छी तरह समझा देना और अब मेरी बात गौर से सुनो, क्योंकि यह बात तुमने माया तक पहुंचानी है। वीरू, लिफाफा निकालना। उसके साथी ने अपनी जेब से एक मोटा सा लिफाफा निकालकर उसके हाथ में सौंप दिया। यह लिफाफा, लंबा चौड़ा आदमी बोला, तुम अपनी बीवी को सौंप देना। इससे माया यह समझ जाएगी कि हमारे मन में उसके लिए कोई बैर भाव नहीं है। उसे कहना कि यादव वाले काम में यह उसका हिस्सा है। उसने लिफाफा जबरन पराशर के ओवरकोट की ऊपर वाली जेब में डाल दिया। साथ ही उसे यह भी बता देना कि अब हमारे सब्र का प्याला छलकने लगा है। मोटा माल अपने। देवेंद्र पराशर को जब होश आया तो उसने स्वयं को कचहरी के कंपाउंड में औंधे मुंह पड़े पाया। उसने सिर उठाने की कोशिश की तो उसका सिर भड़ाक से किसी चीज से टकराया। उसने आंखें फाड़कर अपने चारों ओर देखा तो पाया कि वह कार के नीचे पड़ा था। प्रत्यक्षत वे दोनों बदमाश उसकी चेतना लुप्त हो जाने के बाद उसके शरीर को एक कार के नीचे धकेल गए थे।
कार के नीचे से बाहर निकला और उठ खड़ा हुआ। उसने अपनी जेब से रुमाल निकालकर अपने खून से लिथड़े हुए चेहरे को पोंछा। उसने कंपाउंड में चारों ओर निगाह दौड़ाई। तभी उसे एक पुलिस अधिकारी कचहरी के मुख्य द्वार से बाहर निकलकर कंपाउंड में आता दिखाई दिया। पराशर ने पहले उसे आवाज देकर समीप बुलाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसने अपना इरादा बदल दिया। उसे मार तो पड़ी थी, लेकिन वह गंभीर रूप से घायल नहीं हुआ था। उसने अपनी जेब टटोली तो पाया कि उसका बटुआ भी सही सलामत था। यानी कि उसको लूटने की नीयत से उस पर आक्रमण नहीं किया गया था। उसने यही फैसला किया कि यह बात आम नहीं होती तो अच्छा था कि एक कॉलेज प्रोफेसर, जो कि निकट भविष्य में प्रिंसिपल बनने वाला था, मारकुटाई की ऐसी अप्रिय घटना में भागीदार बना था। फिर उसे माया का भी ख्याल करना था। आखिर वे दोनों बदमाश उसकी बीवी को कैसे जानते थे? पुलिस के मामले में पराशर ने फिलहाल खामोश ही रहना मुनासिब समझा। पराशर ने अपने मुंह में जबान फिराई। उसे अपने सामने के दो दांत हिलते हुए महसूस हुए। बहरहाल उसे एक बात की खुशी थी कि वह चुपचाप मार नहीं खा गया था। उन दोनों बदमाशों को भी उसके कई करारे हाथों का खूब मजा चखने को मिला था। फिर उसे उस लिफाफे का ख्याल आया जो उन दोनों में से एक ने जबरन उसके कोट की जेब में डाल दिया था। लिफाफा देते समय लंबे चौड़े आदमी के मुंह से निकले शब्द उसके जहन में बजने लगे। यादव वाला काम कौन सा काम था? और टिपटाप क्या बला थी जहां माया को कल दोपहर उनसे मिलना था? और वे दोनों उसके बारे में इतना कुछ कैसे जानते थे? उन्हें कैसे मालूम था कि माया उसकी बीवी थी? वे दोनों तो माया का नाम यूं ले रहे थे जैसे उनकी माया से बड़ी गहरी जान पहचान हो। उसने लिफाफा निकालकर अपने हाथों में ले लिया और अपनी कार के समीप पहुंचा। कार का दरवाजा खोलकर वह भीतर बैठ गया। उसने डोम लाइट जलाई और फिर लिफाफा खोला। लिफाफे के भीतर निगाह पड़ते ही वह सन्नाटे में आ गया। वर्टिकल बार। भीतर सौ सौ के नोटों की एक गड्डी मौजूद थी। उसने नोट गिने। पूरे दस हजार रुपए।
एक क्षण के लिए वह अपने बुरी तरह दुखते जिस्म को भूल गया। उसे माया से फौरन बात करना इंतहाई जरूरी लगने लगा। इतनी मोटी रकम उन बदमाशों ने माया के लिए भिजवाई थी। उसने कार का इंजन चालू किया और उसे गियर में डालने ही लगा था कि उसे तब पहली बार यह महसूस हुआ कि उसका चश्मा उसकी नाक पर मौजूद नहीं था। वह कार से बाहर निकला। कंपाउंड में चश्मा तो उसने तलाश कर लिया, लेकिन वह उसके किसी काम का नहीं रह गया था। उसने दोनों शीशे भी टूटे पड़े थे और फ्रेम भी टूटा पड़ा था। लगता था उन दोनों बदमाशों में से किसी ने उस पर अपना भारी पाव रख दिया था। वह वापस कार में आ बैठा। उसने कार आगे बढ़ाई। उसके चश्मे का नंबर बहुत अधिक नहीं था, लेकिन फिर भी रात के वक्त चश्मे के बिना कार चलाने में उसे काफी दिक्कत महसूस हुई। वर्टिकल बार अपने घर की ओर बढ़ते हुए उस क्षण पहली बार उसे इस बात का एहसास हुआ कि अपनी बीवी के बारे में उसकी जानकारी कितनी अपर्याप्त थी। माया की पृष्ठभूमि को उसने कभी महत्व नहीं दिया था। उसका महत्व उसकी निगाह में उस वक्त भी नहीं था। महत्वपूर्ण बात केवल यह थी कि वह माया से बेहद मोहब्बत करता था और माया उससे बेहद मोहब्बत करती थी। वह केवल इतना जानता था कि माया तेईस साल की, खूब गोरी, बेहद जवान और निहायत खूबसूरत युवती थी। अपने कॉलेज के एक अन्य प्रोफेसर के यहाँ हुई एक पार्टी में वह उससे पहली बार मिला था और पहली ही निगाह में वह उस पर मोहित हो गया था। उसकी देखते ही उसके मन में से अपने आप पुकार उठने लगी थी कि अगर वह शादी करेगा तो उससे। और तीन महीने बाद उन दोनों ने शादी कर ली थी। शादी के वक्त तक भी उसे केवल इतना मालूम था कि उसका नाम माया सिप्पी था। वह होटल मैसोनिक में रहती थी और वह एक वकील के ऑफिस में रिसेप्शनिस्ट की नौकरी करती थी। वकील का नाम भी उसे मालूम था, लेकिन उस वक्त मारकुटाई से जड़ हुए उसके दिमाग में वह नाम आ नहीं रहा था। वह मानता था कि जिस लड़की से शादी करनी हो उसके बारे में उससे ज्यादा जानकारी की दरकार होती थी, लेकिन वह दिल के हाथों मजबूर था। माया पर वह इस कदर मर मिटा था कि उसने कभी यह जानना जरूरी नहीं समझा था कि वह कौन थी, कहाँ से आई थी, उसका घर बार कहाँ था, उसके रिश्ते नाते के लोग कहाँ रहते थे वगैरह। माया के मुंह से हाँ निकलने की देर थी कि पराशर ने यूं आनन फानन बिना उसके बारे में और कुछ पूछे जाने उससे शादी कर ली थी, जैसे उसे भय हो कि देर हो जाने से कहीं।
माया अपना इरादा बदल न दे और शादी करने से इनकार न कर दे। उसने माल रोड पर स्थित एक तीन मंजिली इमारत के सामने अपनी कार रोकी। वह तीन मंजिली इमारत पराशर की अपनी मिल्कियत थी जो उसे विरासत में मिली थी। इमारत पुराने ढंग की थी, लेकिन मजबूत और सलामत थी। उसकी दो मंजिलों पर उसने दो किराएदार रखे हुए थे, जिनसे उसे चौदह सौ रुपये महीना किराया हासिल होता था। शिमला में उसका फलों का एक बगीचा था जिससे उसे अच्छी खासी सालाना आमदनी थी। उसके अतिरिक्त प्रोफेसर के तौर पर उसे बारह सौ रुपये तनख्वाह मिलती थी। उसकी कुल जमा माली हालत ऐसी थी कि वह रईस नहीं तो गरीब भी नहीं था। कम से कम वह समझता था कि वह बड़े ठाठ से जिंदगी गुजार रहा था। आई। वह कार से बाहर निकला और पिछली रात को गिरी बर्फ से ढकी राहदारी पर चलता हुआ इमारत के मुख्य द्वार की ओर बढ़ा। वह इमारत में दाखिल हुआ। सीढ़ियां चढ़ने से पहले उसने आदतन तहखाने का दरवाजा खोला और नीचे झांका। उसे अपना नौकर मंगतराम तो कहीं दिखाई न दिया, लेकिन उसे यह देखकर बड़ी संतुष्टि हुई कि भट्टी में आग जल रही थी। तहखाने में एक विशाल भट्टी थी जिसमें लकड़ी से आग जलाई जाती थी। उस आग से बॉयलर में पड़ा पानी उबलता था और भाप तैयार होती थी। फिर उस पानी और भाप की सहायता से सारी इमारत के कमरे गर्म होते थे। इस काम के लिए लोहे के पाइपों का एक जाल विशेष रूप से सारी इमारत में फैलाया गया था। इमारत के वातावरण को गर्म रखने का यह इंतजाम तब से चला आ रहा था जबकि एयर कंडीशन का आविष्कार तक नहीं हुआ था। आज भी इमारत को गर्म करने का वह इंतजाम एयर कंडीशन लगवाने से कहीं सस्ता था। पराशर ने तहखाने का दरवाजा बंद कर दिया और पिछवाड़े की सीढ़ियों के रास्ते ऊपर को बढ़ा। पहली मंजिल के फ्लैट में से लहसुन और सिरके की तीखी गंध आ रही थी। उसकी पहली मंजिल के किराएदार मिस्टर एंड मिसेज गोसाल्वेज गोवानी थे और वे अपनी प्रकार का ही भोजन बनाते थे। फिर एकाएक उसकी ख्याल आया कि बेचारी माया उसकी फिक्र भी तो कर रही होगी। जब से उनकी शादी हुई थी तब से वह पहला मौका था जब उसे घर जाने में देर हुई थी। तब पहली बार उसे नरेश कुमार पर भी गुस्सा आया। न वह छोकरा बटमारी की वह हरकत करता, न विटनेस के तौर पर उसे कोर्ट में पेश होना पड़ता और न उन बदमाशों से उसका टकराव होता। पहुंचा।
वह दूसरी मंजिल पर स्थित अपने फ्लैट के दरवाजे पर उसने कालबेल बजाई। माया ने दरवाजा खोला। वह एक निहायत खूबसूरत माया अपना इरादा बदल न दे और शादी करने से इनकार न कर दे। उसने माल रोड पर स्थित एक तीन मंजिली इमारत के सामने अपनी कार रोकी। वह तीन मंजिली इमारत पराशर की अपनी मिल्कियत थी जो उसे विरासत में मिली थी। इमारत पुराने ढंग की थी, लेकिन मजबूत और सलामत थी। उसकी दो मंजिलों पर उसने दो किराएदार रखे हुए थे, जिनसे उसे चौदह सौ रुपये महीना किराया हासिल होता था। शिमला में उसका फलों का एक बगीचा था जिससे उसे अच्छी खासी सालाना आमदनी थी। उसके अतिरिक्त प्रोफेसर के तौर पर उसे बारह सौ रुपये तनख्वाह मिलती थी। उसकी कुल जमा माली हालत ऐसी थी कि वह रईस नहीं तो गरीब भी नहीं था। कम से कम वह समझता था कि वह बड़े ठाठ से जिंदगी गुजार रहा था। आई वह कार से बाहर निकला और पिछली रात को गिरी बर्फ से ढकी राहदारी पर चलता हुआ इमारत के मुख्य द्वार की ओर बढ़ा। वह इमारत में दाखिल हुआ। सीढ़ियां चढ़ने से पहले उसने आदतन तहखाने का दरवाजा खोला और नीचे झांका। उसे अपना नौकर मंगतराम तो कहीं दिखाई न दिया, लेकिन उसे यह देखकर बड़ी संतुष्टि हुई कि भट्टी में आग जल रही थी। इंस्पेक्टर साहब, पराशर अपने दोनों कानों पर हाथ रखकर चिल्लाया, भगवान के लिए लाश लाश का रागत अलापिए। मैं कहता हूं मेरी बीवी जिंदा है। अगर वह जिंदा है तो कहाँ है? देखिए, आपकी बीवी के साथ घटी सारी रहस्यपूर्ण घटनाओं का न्यायोचित जवाब केवल एक ही बात दे सकती है कि वह मर चुकी है। मेरे ख्याल से कल से पहले आप अपनी बीवी को सच्चरित्रता और सदाचार की प्रतिमूर्ति समझते थे, लेकिन कचहरी के कंपाउंड में उन दो बदमाशों से टकराने के बाद आपको पहली बार अपनी बीवी की असलियत की खबर लगी। आप यह बात सोचकर आगबबूला हो उठे कि आप एक औरत के हाथों बेवकूफ बन गए। आपकी बीवी किन्हीं गुंडे बदमाशों की निगाहों से अपने आप को बचाए रखने के अपने स्वार्थ की खातिर ही आपकी बीवी बनी थी, न कि इसलिए कि वह आपसे मोहब्बत करने लगी थी और आपको पति के रूप में पाकर अपना जीवन कृतार्थ कर लेना चाहती थी। इसी।
आधार पर मैं यह मानकर चलता हूँ कि कल रात आपके घर में प्यार, मोहब्बत और अभिसार का वह माहौल नहीं था, जिसका नक्शा आपने हमारे सामने खींचा है। इसके विपरीत अपनी बीवी के चरित्र को लेकर आपके घर में लड़ाई झगड़ा हुआ था। उस लड़ाई झगड़े के दौरान आप इतने गुस्से में आ गए कि आपने अपनी बीवी का खून कर डाला। फिर जब आपको यह एहसास हुआ कि आपने क्या कर डाला है तो आपके छक्के छूट गए। उस नाजुक स्थिति में आपको इसी बात में अपना कल्याण दिखाई दिया कि आप लाश ठिकाने लगा दें और बाद में इस बात की दुहाई देने लगें कि आपकी बीवी बड़े रहस्यपूर्ण ढंग से कहीं गायब हो गई थी। लाश को ठिकाने लगाने का सर्वोत्तम उपलब्ध तरीका आपके पास एक ही था। आपने वही तरीका अपनाया। आपने अपनी बीवी की लाश को भट्ठी में झोंक दिया, लेकिन इत्तफाक से मंगतराम ने आपको ऐसा करते देख लिया, इसीलिए मजबूरन आपको उसका भी कत्ल कर देना पड़ा। झूठ, सब झूठ। सच झूठ का फैसला तो अभी आगे चलकर होगा। फिलहाल मैंने पूरी ईमानदारी से आपको यह बता दिया है कि इस केस के बारे में हम क्या राय रखते हैं। आपका गुनाह साबित करने के लिए कोई ठोस सबूत फिलहाल हमारे पास नहीं है, इसलिए फिलहाल हम आपको छोड़ रहे हैं, लेकिन इतना याद रखिएगा कि आप संदेह से परे नहीं हैं। आपको कभी भी किसी भी क्षण फिर गिरफ्तार किया जा सकता है। इस वक्त आप जा सकते हैं। पराशर उठ खड़ा हुआ। एक बात और, हीरालाल यूं बोला जैसे कोई भूली बात याद आ गई हो। पराशर ने प्रश्नसूचक निगाहों से उसकी तरफ देखा। कहीं गायब मत हो जाइएगा। पराशर ने कोई सख्त बात कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन फिर होंठ भींच लिए। आप पढ़े लिखे समझदार आदमी हैं, कॉलेज के प्रोफेसर हैं। आप आसानी से समझ सकते हैं कि मौजूदा हालात में आपके कहीं गायब हो जाने का हम क्या मतलब लगाएंगे। Flight is an evidence of guilt, you know. गया। पराशर सहमति में सिर हिलाता हुआ वहां से विदा हो। कई घंटे कुर्सी पर लगाकर बैठे रहने की वजह से उसके घुटने जुड़ गए थे और वह चलने में दिक्कत महसूस कर रहा था। उसने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली।
ग्यारह बज चुके थे। यानी कि कम से कम सात घंटे वह पुलिस की क्वचिंग का शिकार होता रहा था। गलियारे में उसे बाहर की तरफ बढ़ते हुए सिप्पी पिता पुत्र के दर्शन हुए। बूढ़ा उस वक्त भी नशे में मालूम होता था। वह सतीश के सहारे के बिना चल पाने में असमर्थ लग रहा था। वह जानबूझकर गलियारे में ठिठक गया और उनके वहां से निकल जाने के प्रतीक्षा करने लगा। उस वक्त वह उनसे साक्षात्कार के मूड में नहीं था। थोड़ी देर बाद वह इमारत से बाहर निकला। तभी एक आदमी उसके पास पहुंचा और उसका अभिवादन करता हुआ बोला, मैं ट्रिब्यून का रिपोर्टर हूं। अपनी बीवी के कत्ल के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? मुझे विश्वास नहीं कि मेरी बीवी मर चुकी है। पराशर बोला, आप समझते हैं कि वह जिंदा है? हाँ, मेरा दिल गवाही दे रहा है कि वह जिंदा है। लेकिन प्रोफेसर साहब, ऐसे मामलों में दिल की गवाही तो नहीं चलती। मेरे साथ चलती है। और फिर पुलिस का कहना है कि जो पुलिस का कहना है वह पुलिस जाने। अगर आपकी बीवी जिंदा है तो उसकी अंगूठी, उसकी सैंडल, उसके बालों का क्लिप, इंसानी हड्डियां वगैरह आपकी भट्टी की राख में से कैसे निकली? अभी यह साबित नहीं हो सका है कि वह सब सामान मेरी बीवी का है। लेकिन अगर बराए मेहरबानी आप मेरा रास्ता छोड़िए, मैं आपसे और बात नहीं करना चाहता। आप प्रेस से बच नहीं सकते। आपकी जानकारी के लिए आज के ट्रिब्यून में आपकी करतूतों का सारा कच्चा चिट्ठा पहले ही छप चुका है। मिस्टर, आप मुझसे बदतमीजी से पेश आ रहे हैं। मैं माफी चाहता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपका बयान। मैं आपको कोई बयान नहीं देना चाहता। मैं आपको कोई बयान देने को बाध्य नहीं। मेरा रास्ता छोड़िए। रिपोर्टर बड़े अनिच्छापूर्ण ढंग से एक ओर हट गया। अभी वह सड़क पर कुछ ही आगे बढ़ा था कि सड़क से पार खड़ी एक कार में से किसी ने उसे नाम लेकर पुकारा। पराशर ने कार की दिशा में देखा तो उसने कार की पिछली सीट पर राय बहादुर द्वारकानाथ को बैठे पाया। वे हाथ हिलाकर उसे पास आने का संकेत कर रहे थे। पराशर सड़क पार करके कार के पास पहुंचा। राय बहादुर द्वारकानाथ ने कार का दरवाजा खोल दिया।
पराशर हिचकता हुआ कार में दाखिल होकर उनकी बगल में बैठ गया। प्रोफेसर साहब, वे बड़ी संजीदगी से बोले, मुझे आज का अखबार पढ़कर ही खबर लगी है कि आप पर कैसी मुश्किल आई हुई है। अभी अभी यहाँ आने पर मुझे मालूम हुआ कि आपको तो बड़े निश्चित रूप से अपनी बीवी का हत्यारा समझा जा रहा है। मेरा दुर्भाग्य। पराशर उदास स्वर में बोला। प्रोफेसर साहब, एक अच्छे अध्यापक की तरह मेरी बेटी को जो आपने सही सीख दी, उसका मार्गनिर्देशन किया, उसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रगुजार हूँ। मेरी लड़की रास्ते से भटक गई थी। अपनी मौजूदा हालत में वह कोई भी गलत कदम उठा सकती थी। वह घर से भाग सकती थी, वह आत्महत्या कर सकती थी। अगर उस रिवाल्वर में गोलियाँ होती तो वह सचमुच आपका खून कर सकती थी। अपनी लड़की के बारे में आप करेंगे क्या? वह करूँगा जो अगर मेरी चलती होती तो मैं हरगिज नहीं करता। मैं नरेश कुमार पर बना केस खारिज करवा रहा हूँ और मनीषा की उससे शादी करवा रहा हूँ। मेरी बीवी बहुत ज़्यादा धार्मिक विचारों की औरत है। वह गर्भपात को पाप मानती है। इसलिए मनीषा की उसके पेट में पलते बच्चे के बाप से फौरन शादी होनी जरूरी है। नरेश कुमार छूट जाएगा? हाँ, इस शहर में मेरी काफी चलती है। मेरी चीफ मिनिस्टर तर पहुँच है। जिस दुकानदार का गल्ला उस छोकरे लूटा था, वह अपनी शिकायत वापस ले लेगा। पुलिस केस खारिज कर देगी। ने पराशर खामोश रहा। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि राय बहादुर साहब उससे क्या चाहते थे। प्रोफेसर साहब, मुझे मालूम हुआ था कि आप यहाँ हैं, वर्टिकल बार में खास आपके लिए यहाँ आया हूँ। जी, मैं आपका एहसानमंद हूँ, इसलिए मैं आपके किसी काम आना चाहता हूँ। आप माफ कीजिएगा, मेरे किस काम आ सकते हैं? सबसे पहले तो मैं ऐसा इंतजाम करना चाहता हूँ कि पुलिस वाले आपको खामखा तंग न करें। वे आपके साथ एक कॉमन क्रिमिनल की तरह पेश न आएं। लेकिन उनकी निगाह में एक कॉमन क्रिमिनल तो मैं हूँ। उनकी निगाह में मैंने अपनी बीवी का खून किया है।
उनकी निगाह उन्हें धोखा दे रही है। प्रोफेसर साहब, मैं यह बाल धूप में सफेद नहीं किए। मैं इंसान की जात पहचानता हूँ। आप जैसा ऊंचे दर्जे का इंसान हत्या जैसा जघन्य अपराध नहीं कर सकता। मैं सात जन्म इस बात पर विश्वास नहीं कर सकता कि आपने अपनी बीवी की हत्या की है। शुक्रिया। पराशर खोखले स्वर में बोला, पुलिस से तो मैं बात करूंगा ही। इसके अलावा आप मुझसे कोई भी, कैसी भी सेवा चाहते हो तो निसंकोच कहिए। अगर मैं आपसे किसी काम आ सका तो यह मेरे लिए बहुत खुशी की बात होगी। राय बहादुर साहब, मेरे लिए इतना ही बहुत है कि आपकी सूरत में इस शहर में मुझे अपना कोई हमदर्द दिखाई दे रहा है। यह आपका बड़प्पन है कि आप ऐसा समझ रहे हैं। मुझे जरूरत पड़ी तो मैं जरूर आपके पास हाजिर होऊंगा। जरूर। घर आपका है, मैं आपका हूं। शुक्रिया। वह कार से बाहर निकल आया। वहां से पैदल चलता हुआ वह रिज पर पहुंचा। दाल हेमराज के डिपार्टमेंटल स्टोर की बगल में वह चश्मों की दुकान थी जहां उसे कल अपने चश्मे के लिए फोन किया था। उसका चश्मा तैयार था। चश्मा उसकी नाक पर पहुंचा तो उसकी जान में जान आई। तब उसने पहली बार महसूस किया कि नंबर चाहे ज्यादा न हो, लेकिन एक बार चश्मे की आदत पड़ जाने पर उसके बिना गुजारा करना कितना कठिन हो जाता था। उसने चश्मे की कीमत अदा की और बाहर निकल आया। उस दुकान से अगली दुकान कपड़े की थी। अनायास ही पराशर की निगाह दुकान के शोकेस पर पड़ी। शोकेस में कई अन्य परिधानों के साथ एक बिल्कुल वैसा ही नाइट गाउन टंगा हुआ था जैसा परसों रात उसने माया को पहने देखा था। अब चश्मा उसकी नाक पर मौजूद होने की वजह से उस पर लगी कीमत का बिल्ला उसे दूर से ही दिखाई दे रहा था। कीमत लिखी थी एक सौ पचास रुपये। अरे, गाउन फट जाएगा। उसके कानों में माया का मधुरा स्वर गूंज गया, यह तीन सौ रुपये का गाउन है जो मैंने आज पहली बार पहना है। वह दुकान में दाखिल हुआ। वह बाहर शो केस में जो गाउन टंगा हुआ है, वह एक सेल्समैन से बोला, जरा दिखाइए। सेल्समैन ने शो केस में से गाउन निकाल लिया। उसने उसे काउंटर पर पराशर के सामने रख दिया। पराशर ने बड़ी बारीकी से उसका मुआयना किया। वह हूबहू माया वाले गाउन जैसा ही गाउन था।
क्या कीमत है इसकी? उसने पूछा। सिर्फ डेढ़ सौ रुपये, सेल्समैन बोला, ले जाए साहब। निहायत उम्दा चीज है। क्या पहले कभी यह गाउन तीन सौ रुपये में भी बिकता रहा है? नहीं तो सेल्समैन उसके प्रश्न पर हैरान होता हुआ बोला। शुक्रिया, पराशर बोला और दुकान से बाहर की तरफ बढ़ा। ले जाइए साहब, सेल्समैन उसके पीछे से बोला, ऐसी शानदार चीज ऐसे दामों पर रोज रोज नहीं मिलती। आपके लिए कीमत और कम कर देंगे। पराशर उसकी बात पर ध्यान दिए बिना बाहर सड़क पर आ गया। समीप ही एक बुक स्टॉल था। बुक स्टॉल से उसने उस रोज का ट्रिब्यून खरीदा। वह वहां से थोड़ा आगे बढ़ा और फिर एक बिजली के खंभे का सहारा लेकर खड़ा हो गया। उसने अखबार खोलकर उस पर निगाह डाली। उसने देखा उससे संबंधित समाचार मुखपृष्ठ पर छपा था। समाचार के साथ माया की तस्वीर भी छपी थी। उनमें दो तस्वीरें तो पुलिस के रिकॉर्ड वाली थीं, लेकिन तीसरी तस्वीर वह थी जो उसने इंस्पेक्टर हीरालाल को दिखाई थी। उसे हीरालाल पर बहुत गुस्सा आया। हीरालाल को वह तस्वीर उसे वापस करनी चाहिए थी, न कि अखबार वालों को छापने के लिए दे देनी चाहिए थी। अखबार में माया के गायब हो जाने और उसके पिछले जीवन से संबंधित तमाम बातें सविस्तार छपी थीं। खबर में उसके पुलिस रिकॉर्ड का और इस तथ्य का भी जिक्र था कि दिल्ली की एक ज्वल रॉबरी और उससे संबंधित एक गैंगस्टर विक्रम सिंह की मौत के सिलसिले में पुलिस को माया की काफी अरसे से तलाश थी। खबर में तथ्यों के साथ कल्पना की भरपूर मिलावट थी और उसमें इसी बात पर बल दिया गया था कि माया कोई बड़े संदिग्ध चरित्र वाली जरायम पेशा औरत थी। जिन दो बदमाशों ने पराशर पर आक्रमण किया था वे शायद माया के कोई पुराने साथी थे। उनके हाथों पिटकर पराशर क्रोध में पगलाया हुआ घर पहुंचा। वहां उसी बात को लेकर उसकी माया से तूतू मैं मैं हो गई। बात इस हद तक बढ़ी कि क्रोध में अंधे होकर पराशर ने माया का खून कर दिया और बाद में तहखाने में मौजूद भट्ठी में उसकी लाश जला दी। पराशर की इस करतूत का यह अपने आप में सबूत था कि माया का कोई कपड़ा, कोई फौरन इस्तेमाल में आने वाला निजी सामान पराशर के फ्लैट से गायब नहीं था।
और अपने नौकर मंगतराम की हत्या भी उसी ने की थी, क्योंकि उसने पराशर को माया की लाश भट्ठी में झोंकते देख लिया था। खबर में भट्ठी में से बरामद उन तमाम चीजों का भी जिक्र था जो इंस्पेक्टर हीरालाल ने उसे दिखाई थी। उसने अखबार को लपेटकर अपने ओवरकोट की जेब में रख लिया। जो बातें अखबार में छपी थीं, वही उसे इंस्पेक्टर हीरालाल ने जुबानी भी कही थीं। लेकिन एक ही बात अखबार में छपने में और इंस्पेक्टर हीरालाल के कहने में काफी फर्क था। इंस्पेक्टर हीरालाल ने ड्यूटी भुगताई थी, उसने बहस के तौर पर पराशर के सामने पुलिस दृष्टिकोण रखा था और उससे सच, वह सच जो उसकी निगाह में सच था, कबुलवाने की कोशिश की थी। लेकिन उन्हीं बातों के ट्रिब्यून जैसे जिम्मेदार अखबार में छप जाने से तो उसे लग रहा था जैसे सारी दुनिया के सामने नंगा कर दिया गया हो। उसकी अपने घर जाने की हिम्मत न हुई। वह अपने पास पड़ोस के लोगों से निगाह नहीं मिला सकता था। वह बेगुनाह था, लेकिन वह जानता था कि लोगों ने उसे ऐसी निगाहों से देखना था जैसे वे हैरान हो रहे हों कि उसे फांसी क्यों नहीं लगी थी या वह अभी तक आजाद क्यों घूम रहा था। रात भर की हाय तौबा की जगह से उसके जिस्म का पोर-पोर दुख रहा था और आंखें नींद से अपने आप बंद होती जा रही थीं। उसे उस वक्त आराम की सख्त जरूरत थी। उसने किसी होटल में जाने का फैसला किया। अपनी उस विकट की घड़ी में भी एक बात लगातार हथौड़े की तरह उसके जहन में बज रही थी। भट्टी बुझी पड़ी थी और उसके किराएदार गुस्से में लाल पीले हो रहे होंगे। ऑडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। पराशर की नींद खुली। उसने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली। दस बज चुके थे। बारह बजे के करीब वह वहां पहुंचा था और खाना खाते ही सो गया था। इसका मतलब था कि पूरे दस घंटे वह घोड़े बेचकर सोया रहा था। उस वक्त वह होटल मैसोनिक के एक छोटे से लेकिन आरामदेह कमरे में मौजूद था। उस इलाके में और भी कई उस स्तर के होटल थे, लेकिन फिर भी पता नहीं पराशर के मन में ऐसा क्या आया था कि वह मैसोनिक में ही पहुंचा था।
वह वही होटल था जहाँ शादी से पहले माया रहती थी और जहाँ तक उसे छोड़ने के लिए शादी से पहले वह अक्सर आया करता था। उसने उठकर कपड़े पहने और बालों में कंघी फिराई। वह सोच रहा था कि क्या उसे पुलिस को खबर करनी चाहिए थी कि वह वहाँ मौजूद था। क्या यह हो सकता था कि पुलिस उसे तलाश कर रही हो और या उसे फरार समझ रही हो? समझती थी तो समझे वह मन ही मन बोला, वह अपराधी नहीं था। उसने कोई अपराध नहीं किया था। किसी खूबसूरत औरत पर फिदा होकर उससे शादी कर लेना और उससे बेपनाह मोहब्बत करना कोई अपराध नहीं था। उसने चाय मंगाई वर्टिकल बार। चाय की चुस्कियाँ लगाते हुए वह परसों शाम से लेकर तब तक घटित तमाम घटनाओं के बारे में सोचने लगा। वैसे तो माया की हर बात रहस्यपूर्ण थी, लेकिन उसका पुलिस रिकॉर्ड और विक्रम सिंह नामक गैंगस्टर से उसका कथित रिश्ता उसे सबसे अधिक आंदोलित कर रहा था। माया के रिकॉर्ड में उसके दो अपराधों का जिक्र तो था, लेकिन साथ ही इस बात का भी जिक्र था कि उसे सजा नहीं पाई थी। क्या चोरी की थी माया ने? और उस जाली चेक का क्या चक्कर था जो उसने पास कराने की कोशिश की थी? वह अपने आप को तसल्ली देने लगा कि वे दोनों कोई बहुत बड़े अपराध नहीं थे। या तो माया ने भयंकर मजबूरी की गिरफ्त में वे अपराध किए थे और या फिर उसे भी वे गलत इल्जाम लगाकर फंसाया गया था। आखिर उसे भी तो माया के कत्ल के इल्जाम में फंसाने की कोशिश की जा रही थी। जैसे वह बेगुनाह था, वैसे हो सकता था कि माया भी ना रही हो। अगर वह गुनहगार होती तो बरी कैसे हो जाती? निश्चय ही माया बुरी लड़की नहीं थी। इंस्पेक्टर हीरालाल ने खुद इस बात की तस्दीक की थी, उसका रिश्ता कभी वेश्यावृत्ति या काल गर्ल के धंधे से नहीं रहा था। वह अगर चाहती तो वह पैसा कमाने का सहूलियत का रास्ता अख्तियार कर सकती थी। वह जरूर हालात में मजबूर, तरस खाए जाने के काबिल युवती थी। लेकिन एक गैंगस्टर के उसका नाता, एक ज्वेल रॉबरी से उसकी रिश्ता, जरूर उसमें भी कोई गड़बड़ थी। दिल के हाथों मजबूर पराशर ने अपने आप को समझाया। माया पर उसका इतना अंधा विश्वास था कि उसकी निगाह में उसकी हर बात सही थी और उसके खिलाफ कही गई दुनिया की हर बात गलत थी। उसका यही विश्वास उसे यह नहीं मानने दे रहा था कि माया मर चुकी थी। भट्टी की राख से बरामद उन चीजों के बावजूद वह मानने को तैयार नहीं था कि माया मर चुकी थी।
जरूर कहीं कोई गड़बड़ थी। इंसानी हड्डियों के टुकड़े, बालों का क्लिप, सैंडल की एड़ी और अंगूठी भट्ठी में झोंकी गई हो सकती थी, साथ में माया भट्ठी में झोंकी गई हो, यह वह मानने को तैयार नहीं था। जरूर अपने किसी विशिष्ट स्वार्थवश कोई चाहता था कि माया को मरा हुआ समझ लिया जाए। लेकिन वह कौन था? और अगर माया जिंदा थी तो कहाँ थी? एक और बात उसे याद आई। कल सुबह जब वह सोकर उठा था तो उसने माया को फ्लैट से गायब पाया था, लेकिन फ्लैट में किसी तरह की अव्यवस्था फैली उसे नहीं दिखाई दी थी। अगर कोई आदमी परसों रात जबरन फ्लैट में घुसा था और माया को उसकी मर्जी के खिलाफ वहां से ले गया था तो फ्लैट में कोई जगहों से उठापटक के संकेत मिलने चाहिए थे, और वह कितनी भी घनघोर नींद क्यों नहीं सोया हुआ था, उसकी नींद खुलनी चाहिए थी। यह कैसे हो सकता था कि माया वहां से जबरन ले जाई गई और वह एक बार चीखी तक नहीं? इसका तो एक ही मतलब हो सकता था कि माया अपनी मर्जी से चुपचाप फ्लैट में से खिसकी थी। लेकिन सिर्फ एक नाइट ड्रेस में क्यों? और फिर मंगतराम का कत्ल किसने किया? पराशर ने उसकी खोपड़ी तरबूज की तरह फटी देखी थी। पुलिस के कथनानुसार उसके सिर पर लोहे के डंडे से प्रहार किया गया था वर्टिकल बार। एक डंडा उसने वीरू नाम के उस बदमाश के हाथ में देखा जिसने अपने लंबे चौड़े साथी के साथ उस पर आक्रमण किया था, लेकिन वह डंडा लोहे का था या नहीं, यह पराशर नहीं जान सका था। क्या उन्हीं दोनों बदमाशों ने मंगतराम की हत्या की थी? अगर की थी तो क्यों? और वे दोनों बदमाश आधी रात को उसके मकान में क्या करने आए थे? उन्होंने माया के लिए अगले दिन टिपटाप में मिलने का संदेशा भिजवाया था, इसलिए अगली दोपहर तक तो उनसे खामोशी से इंतजार करने की अपेक्षा की जा सकती थी। क्यों? कैसे? क्यों? कैसे? हर जो बात उसके जहन में आती थी वह उसके आगे ये सवाल लगे पाता था। पता नहीं क्या गोरखधंधा था। क्यों एकाएक उसके हरे भरे घर संसार पर तबाही के काले बादल मंडराने लगे थे। उसका दिमाग भन्ना गया।
वह अपने कमरे से निकला और नीचे रिसेप्शन पर पहुंचा। वहां से उसने टेलीफोन डायरेक्टरी हासिल की। डायरेक्टरी में उसने दीनदयाल शास्त्री का नाम तलाश किया। डायरेक्टरी के अनुसार वकील साहब के ऑफिस का पता वही था जो माया ने उसे बताया था। उसी पते के नीचे उनके घर का पता और टेलीफोन नंबर लिखा था। पराशर ने छोटे शिमला का वह पता और फोन नंबर एक कागज पर नोट कर लिया। इतनी रात गए वह वकील घर पर ही मिल सकता था। पराशर उससे अपने लिए कानूनी सहायता हासिल करने के बहाने मिलना चाहता था कि वह माया के बारे में क्या जानता था। आखिर माया उसके ऑफिस में रिसेप्शनिस्ट की नौकरी कर चुकी थी। वकील माया के बारे में काफी कुछ जानता हो सकता था। वैसे भी अपनी मौजूदा हालात में एक काबिल वकील की सेवाओं की जरूरत तो थी ही उसे। उसने दीनदयाल शास्त्री के घर के नंबर पर फोन करके उससे मुलाकात का वक्त लेने की कोशिश की, लेकिन फोन शायद खराब था। दूसरी तरफ से कोई उत्तर न मिला। उसने तत्काल शास्त्री के घर जाने का फैसला किया। वह बाहर की तरफ बढ़ा। होटल में मुख्य द्वार के पास एक अधेड़ावस्था का वर्दीधारी वेटर खड़ा बीड़ी पी रहा था। पराशर उसके पास ठिठका। उसके जेहन में एक ख्याल आया। सुनो, वह बोला, क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम थापा है साहब, वह बोला। थापा, तुम कब से इस होटल में हो? पांच साल हो गए साहब। तुम्हें इस होटल की माया सिप्पी नाम की एक गेस्ट की याद है जो तीन महीने पहले तक स्थायी रूप से यहाँ रहती थी? खूब याद है साहब। आज के अखबार में उसकी तस्वीर भी छपी है। कहते हैं उसके पति ने उसे भट्ठी में जलाकर उसकी हत्या कर डाली है। आपने नहीं पढ़ा साहब? पढ़ा है। आप उसके बारे में क्यों पूछ रहे हैं साहब? पराशर ने उसके प्रश्न का उत्तर देने के स्थान पर अपनी जेब से एक दस का नोट निकाला और उसे वेटर की मुट्ठी में हंसता हुआ बोला, मुझे उसके बारे में कुछ बताओ। आप क्या जानना चाहते हैं साहब?
जब वह वहाँ रहती थी तो उसका रखरखाव और व्यवहार कैसा हुआ करता था? वैसा ही जैसा किसी भले घर की शरीफ बहू बेटी का होना चाहिए। उससे मर्द मिलने आते थे। नहीं, कभी भी नहीं। कभी कभार कोई आता था तो वह रिसेप्शन से आगे नहीं बढ़ा था। उसके यहाँ से चले जाने से पहले दो तीन महीने तक एक साहब रात को कभी कभार उसे यहाँ तक छोड़ने आया करते थे, लेकिन वे भी दरवाजे से लौट जाया करते थे। यानी कि माया किसी मर्द को अपने कमरे तक नहीं ले जाती थी। सवाल ही नहीं पैदा होता, साहब। उसने तो रिसेप्शन पर भी हिदायत दी हुई थी कि उसके किसी मिलने वाले को उसके कमरे में न भेजा जाए बल्कि नीचे बुलवा लिया जाए। वर्टिकल बार। यानी कि वह बड़ी चरित्रवान लड़की थी। आज सुबह तक तो मैं यही समझता था, साहब। लेकिन आज जब पेपर में पढ़ा कि उसका तो पुलिस रिकॉर्ड है, वह दो बार पहले पुलिस द्वारा गिरफ्तार की जा चुकी है और वह किसी गैंगस्टर से संबंध रखती रह चुकी है, तो साहब मेरे तो छक्के छूट गए। बताइए कौन सोच सकता था कि भीतर से ऐसी पोल निकलेगी। औरत जात को समझना साहब भगवान के भी बस की बात नहीं है। आप कौन है साहब? पुलिस या सीआईडी वाले तो आप नहीं हैं, क्योंकि फिर आप मुझे बख्शीश में दस का नोट नहीं देते। आप क्या कोई प्रेस रिपोर्टर हैं? नहीं भाई, पराशर गहरी सांस लेकर बोला, मैं वह पति हूँ जिसने अपनी पत्नी को भट्ठी में जलाकर उसकी हत्या कर डाली है। वेटर हक्का बक्का सा उसका मुंह देखने लगा। वर्टिकल बार पराशर आगे बढ़ा। वर्टिकल बार समीप ही एक छोटा रेस्टोरेंट था जहां से उसने एक निहायत मामूली खाना खाया। वर्टिकल बार लिया। खाने के बाद वहीं से उसने एक कप कॉफी पी। कॉफी खाने से कई दर्जे अच्छी थी। पहला कप खत्म होते ही उसने एक कप और मंगा। दूसरे कप के दौरान उसके जहन में सतीश की तस्वीर उभरी। कहाँ माया, कहाँ सतीश? मानने को जी नहीं चाहता था कि दोनों भाई बहन थे।
माया शालीनता और सदाचार की प्रतिमूर्ति एक खानदानी लड़की लगी थी और सतीश लगता था एक गंदा, लीज, मोरी का कीड़ा। लालची, स्वार्थी, चरित्रहीन। क्या ऐसा आदमी अपने किसी स्वार्थ की खातिर अपनी सगी बहन से दगा नहीं कर सकता था? सरासर कर सकता था। इस जवाब में पराशर को इस बात का भी जवाब दिखाई दिया कि उन दोनों बदमाशों को माया का पता कैसे मालूम हुआ। जरूर सतीश ने बताया था। पुलिस स्टेशन पर भी उस छोकरे ने वह संदेहजनक बात कही थी कि वह माया के पुलिस रिकॉर्ड के बारे में कुछ नहीं जानता था, जबकि पराशर के सामने उसने खुलेआम इस बात का जिक्र किया था। और वह उनके फ्लैट के इतने चक्कर क्यों लगाता था? जरूर वह वहां उन दोनों बदमाशों द्वारा भेजा जाता था। उन्हें संदेह था कि दिल्ली की ज्वेल रॉबरी के हीरे माया ने फ्लैट में ही कहीं छुपाए हुए थे। रिश्तेदारी की ओट में वहां अक्सर चक्कर लगाते रहकर सतीश बड़ी बारीकी से हीरों की तलाश में फ्लैट को टटोल सकता था। इतने चक्करों में वह फ्लैट के मुख्य द्वार की डुप्लीकेट चाबी भी तैयार करवा सकता था। क्या पता परसों आधी रात को चुपचाप वही उनके फ्लैट में घुसा हो। अपने भाई को यूं फ्लैट में घुसा पाकर संभव था कि माया ने शोर मचाना उचित न समझा हो, क्योंकि उसका बाकी का व्यवहार पहले से ही यह साबित कर रहा था कि वह सतीश की खबर पराशर को नहीं लगने देना चाहती थी। सतीश किसी प्रकार उसे वहां से चलने को और चलकर उन दो बदमाशों से बात करने के लिए मनाने को तैयार करने में कामयाब हो गया होगा। माया के फ्लैट से बाहर कदम रखते ही उन्होंने उस पर काबू पा लिया होगा। मंगतराम द्वारा देख लिए जाने पर उन्होंने मंगतराम का कत्ल कर दिया होगा और फिर माया को भी मरा साबित करने के लिए उन्होंने उसका कुछ व्यक्तिगत साजो सामान भट्टी में झोंक दिया होगा। पराशर को वह थ्योरी बहुत जंची। उस थ्योरी में कई नुक्स थे, लेकिन फिर भी वह पुलिस की उस थ्योरी से ज्यादा जानदार थी जो उन्होंने पराशर को अपराधी साबित करने के लिए घड़ी थी। क्या उसे अपनी वह थ्योरी पुलिस को बतानी चाहिए थी? नहीं, उसकी अक्ल ने फैसला किया, सबसे पहले उसे वकील से बात करनी चाहिए थी और जो बताना था वकील को बताना चाहिए था। उसने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली।
ग्यारह बज चुके थे, लेकिन फिर भी उसने वकील दीनदयाल शास्त्री के घर जाने का फैसला कर लिया। उसने रेस्टोरेंट का बिल चुकाया और वहाँ से बाहर निकल आया। बाहर बर्फ तो नहीं गिर रही थी, लेकिन हवा बेहद ठंडी चल रही थी। वह सोचने लगा कि उस वक्त वह छोटे शिमले तक जाए कैसे? उसे अपनी कार का ख्याल आया। कहाँ थी उसकी कार? कल रात से तो वह या तो पुलिस की जीप में आता जाता रहा था और या फिर पैदल चलता रहा था। फिर उसे याद आया कि अपनी इमारत के सामने, जहाँ वह अक्सर कार खड़ी किया करता था, कल रात उसने वहाँ पहले से ही एक काली एम्बेसडर खड़ी पाई थी और आगे भी इन गाड़ियाँ खड़ी थीं कि अपनी फिएट को उसे काफी दूर ले जाकर खड़ा करना पड़ा था। अपने ओवरकोट की जेबों में हाथ घनसाए और सिर नीचे झुकाए वह तेजी से उस तरफ बढ़ा जिधर उसकी कार खड़ी थी। वह अपनी कार तक पहुँचा। पहले उसका जी चाहा कि वह एक चक्कर फ्लैट का भी लगा आए, लेकिन बुझी हुई भट्टी की उसे कुछ ऐसी दहशत थी कि उसने फौरन वह इरादा छोड़ दिया। वह कार में सवार हुआ। इंजन एकदम ठंडा पड़ा था, इसलिए बड़ी मेहनत के बाद वह उसे चालू करने में कामयाब हो सका। उसने कार को सड़क पर दौड़ा दिया। एक क्षण के लिए तुसे ख्याल आया कि वह क्यों न पहले लक्कड़ बाजार जाकर सतीश से दो चार होने की कोशिश करे, लेकिन फिर उसने अपना इरादा बदल दिया। उसे वकील के घर फौरन पहुंचना चाहिए था, अन्यथा बात कल पर टल सकती थी। अपनी ससुराल की याद आते ही उसके मानस पटल पर छाया की सूरत उभरी। बेचारी लड़की पागल जरूर थी, लेकिन वह खूबसूरती और नौजवानी में माया से किसी कदर कम नहीं थी। फिर उसके मन में एक बड़ा वहशी ख्याल आया। क्या उस लड़की के साथ सतीश का कोई ऐसा वैसा रिश्ता हो सकता था? लड़का एक नंबर का हरामजादा था। इस लिहाज से उससे कुछ भी अपेक्षित था, लेकिन छाया उसकी सगी बहन थी। पराशर के अच्छे संस्कारों ने उसे मजबूर किया कि वह उस अपवित्र ख्याल को अपने दिमाग से झटक कर निकाल दे। खाली सड़कों पर कार दौड़ाते समय दो बार उसे महसूस हुआ कि उसका पीछा किया जा रहा था, लेकिन दोनों ही बार उसके पीछे आती कार एकाएक किसी और सड़क पर मुड़ गई और उसके पीछे से गायब हो गई। वह छोटे शिमले पहुंचा।
छोटे शिमले में दीनदयाल शास्त्री का मकान छोटा सा लेकिन अपने आसपास के मकानों के मुकाबले में निहायत खूबसूरत निकला। उसे यह देखकर बड़ी राहत महसूस हुई कि निचली मंजिल की खिड़कियों से रोशनी दिखाई दे रही थी। वर्टिकल बार अब वह दरवाजे पर दस्तक देने की हिम्मत कर सकता था। उसने अपनी कार को वहां सड़क पर पहले से ही खड़ी एक कार के पीछे खड़ा किया और बाहर निकला। उसने कार के दरवाजे को ताला लगाया और आगे बढ़ा। वह अगली कार की बगल से गुजरा तो एक जानी पहचानी आवाज उसके कानों में पड़ी, हमें पता था तुम यहीं आओगे, इसीलिए हम तुम्हारे से पहले यहां पहुंच गए हैं। कहाँ गायब हो गए थे प्रोफेसर साहब? तुम्हारे घर के आगे तुम्हारा इंतजार करते करते तो हमारा अर्क निकल गया। वह वीरू के साथी की आवाज थी। वह कार से बाहर निकला। उसका लंबा चौड़ा शरीर पराशर का रास्ता रोककर खड़ा हो गया। हम माल पर ही तुम्हारा पटरा कर देते, उसे वीरू की आवाज सुनाई दी, लेकिन वहां आदमी बहुत थे। फिर वह भी कार से बाहर निकल आया। तुम लोग क्यों मेरे पीछे पड़े हुए हो? पराशर क्रोधित स्वर में बोला। वीरू का साथी हंसा वर्टिकल बार। पराशर ने चारों ओर निगाह दौड़ाई। सड़क उजाड़ थी, कहीं कोई नहीं था। और मेरी बीवी कहाँ है? पराशर बोला। वीरू उसकी बाईं ओर आ खड़ा हुआ था। वह बोला, अखबार नहीं पढ़ते हो प्रोफेसर साहब? जो ही तुम्हें मालूम हुआ कि तुम्हारी बीवी एक संदिग्ध चरित्र की जरायम पेशा लड़की थी, तुमने उसका कत्ल कर दिया, उसकी लाश भट्टी में झोंक दी। तुम जानते हो यह झूठ है। हम जानते हैं, लेकिन पुलिस तो नहीं जानती। दोनों उसके दाएं बाएं इस प्रकार खड़े हुए थे कि पराशर एक वक्त में दोनों पर निगाह नहीं रख सकता था। हालांकि ऐसा करना जरूरी था, क्योंकि उनके इरादे नेक नहीं मालूम होते थे। यानी कि तुम कबूल करते हो कि माया मरी नहीं है? पराशर बोला। तुम्हारी खातिर मान लेते हैं, वीरू बोला। पॉन्ट। लेकिन प्रोफेसर साहब, वीरू का साथी बोला, तुम्हें तो जेल में बंद होना चाहिए था। तुम आजाद कैसे घूम रहे हो? तुम्हारी आजादी तो हमारे लिए बड़ी पेचीदगियां खड़ी कर सकती है। वीरू बोला। बकवास बंद करो, पराशर कठोर स्वर में बोला, और यह बताओ कि मेरी बीवी कहाँ है?
वीरू बोला, वह जहाँ भी है, एकदम सुरक्षित है। लेकिन पट्टी जिद्दी अभी भी उतनी ही है जितनी वह विक्रम सिंह के जमाने में थी। लेकिन हमने भी बड़ों बड़ों की जिद्द तोड़ी है। एक बार हम उससे निपट भर लें, वीरू का साथी बोला, फिर उसकी भी वही हालत होगी जैसी उसकी पागल बहन की है। उससे भी बुरी। वीरू बोला, खबरदार जो तुमने माया को हाथ लगाया। पराशर कहर भरे स्वर में बोला। लंबा चौड़ा आदमी एक कुत्सित हँसी हंसा। उसने अपने शरीर को एक अश्लील झटका दिया और बोला, मंजूर, हाथ नहीं लगाएँगे। हरामजादे। पराशर चिल्लाया और उसने पूरी शक्ति से एक घूंसा वीरू के लंबे चौड़े साथी के चेहरे पर जड़ दिया। पराशर के बेपनाह क्रोध ने ही शायद उसके उस प्रहार में इतनी शक्ति पैदा कर दी थी कि उसे अपनी घूंसे की शक्लबंद उंगलियों के नीचे उसकी नाक की हड्डी चटकती महसूस हुई। वीरू का साथी लड़खड़ाकर पीछे हटा और अपनी नाक से एकाएक अपने कोट पर टपकने लगे खून को यूँ हैरानी से देखने लगा जैसे जो कुछ हुआ था, उस पर उसे विश्वास न हो रहा हो। वीरू एकाएक वह कहर भरे स्वर में चिल्लाया, मार साले को। वीरू ने अपनी जेब से अपना पुराने वाला डंडा निकाल लिया और बोला, मैं साले की खोपड़ी का तरबूज बना दूँगा। जैसे तुमने मंगतराम की खोपड़ी का तरबूजा बनाया था। पराशर बोला। वीरू ने डंडा घुमाया। पराशर ने झुकाई देकर वार बचाया और उस पर आक्रमण किया। वीरू उसके एक ही घूंसे की मार से भरभराकर पीछे बर्फ पर जा गिरा। लेकिन उस दौरान उसका ध्यान उसके साथी की तरफ से बंट गया था। उसकी नाक ही टूटी थी, लेकिन वह इतना निष्क्रिय नहीं हुआ था कि वह पराशर पर आक्रमण न कर पाता। वीरू के साथी ने पीछे से पराशर पर छलांग लगा दी। पराशर उसके वजन के नीचे सड़क पर ढेर हो गया। पड़ा। तब वीरू भी उठ खड़ा हुआ। उसके डंडे का पहला प्रहार पराशर की कनपटी पर। उसके बाद फिर उसकी धुनाई शुरू। फिर पता नहीं कब उसकी चेतना लुप्त हो गई। चैप्टर तीन। पराशर को यूँ लग रहा था जैसे वह आसमान पर उड़ा रहा था। जैसे वह बादलों के उड़नखटोले में सवार था। जैसे परियाँ उसे हिंडोला झुला रही थीं।
फिर उसे अनुभव हुआ कि हिंडोला झुलाती परियों के झुंड में माया भी थी। फिर वह माया की बाह थामे परियों से दूर, हिंडोले से दूर कहीं भाग रहा था। तन्हाई की तलाश में। वैसी तन्हाई की तलाश में जैसी उसे अपनी सुहागरात को हासिल थी। एकाएक उसे लगने लगा कि माया का रेशम जैसा जिस्म उस वक्त भी उसकी बाहों में था। माया के गुलाब की पंखुड़ियों जैसे होठ धीरे धीरे हिल रहे थे। वह कह रही थी, मैं अपने आप को बहुत अच्छी बीवी साबित करने की कोशिश करूँगी। फिर पराशर जैसे रेशम से ढक गया। कहीं से अजीब सी खड़खड़ और झंझनाहट की आवाज आ रही थी जो उसके आनंद में बाधक बन रही थी। उसे झुंझलाहट होने लगी। उसने माया के जिस्म को अपने ऊपर से परे धकेलकर वह आवाज बंद करने की नीयत से उठने की कोशिश की तो उसका हाथ कार के दरवाजे के हैंडल पर पड़ा। हैंडल उसके हाथ के दबाव से झुक गया। फिर उसका शरीर दरवाजे की तरफ झूला। दरवाजा खुल गया और वह कार के स्टेयरिंग के पीछे से सरककर कार से नीचे बर्फ में ढकी सड़क पर जाकर गिरा। माया फौरन कहीं गायब हो गई। नीचे गिरने की वजह से उसके दिमाग के तार तनिक झंझनाए। उसने जोर से अपने को झटका दिया और ख्यालों की दुनिया से लौटने की कोशिश की। उसके होश कुछ ठिकाने लगे तो वह किसी प्रकार गिरता पड़ता उठकर खड़ा हुआ। कार का सहारा लिए वह कितनी ही देर लंबी लंबी सांस लेता रहा। उसके जिस्म का पोर पोर दुख रहा था और उसे यूँ लग रहा था जैसे उसमें से सारी शक्ति निचोड़ ली गई थी। फिर उसने धीरे से अपने चेहरे पर हाथ फेरा। यह देखकर उसे बड़ी राहत महसूस हुई कि इस बार उसका चश्मा सही सलामत उसकी नाक पर मौजूद था। उसने आँखें फाड़कर चारों तरफ देखना आरंभ किया। रात के अंधेरे में फौरन तो वह केवल इतना समझ पाया कि वह कम से कम छोटे शिमले में वकील दीनदयाल शास्त्री के मकान के सामने मौजूद नहीं था। वह तो कहीं खुले में था जहाँ की कोई इमारत दिखाई नहीं दे रही थी। चारों तरफ या तो पेड़ थे या बर्फ थी। उसने अपने दोनों हाथों में अपना माथा थाम लिया। उसकी कनपटियों में हथौड़े की तरह खून बज रहा था। फिर एकाएक उसके मस्तिष्क में बिजली सी कौंध गई। हे भगवान! वह तो कुफरी में था। वह छोटे शिमले से कुफरी में कैसे पहुँच गया? वह जीजान से अपनी मानसिक शक्तियों पर काबू पाने की कोशिश करने लगा। खड़खड़ की आवाज अभी भी आ रही थी।
वही एक आवाज़ थी जो उसकी कल्पना का यथार्थ से रिश्ता जोड़ रही थी। फिर जल्दी ही उसकी समझ में आ गया कि वह आवाज़ कैसी थी और कहाँ से आ रही थी। उसकी कार का इंजन चालू था और आवाज़ उसी के चलने की थी। इंजन क्यों चल रहा था? उसने आँखें फाड़ फाड़ कर कार की तरफ़ देखा। उसने देखा कार की पिछली खिड़की थोड़ी सी खुली थी और उसमें से एक रबड़ की ट्यूब भीतर कार में दाखिल हो रही थी। उस ट्यूब का दूसरा सिरा कार के पृष्ठभाग में बने कार के उस पाइप से जुड़ा हुआ था जिसमें से इंजन का धुआँ बाहर निकलता था। ट्यूब को पाइप से प्लास्टिक टेप की सहायता से इस प्रकार जोड़ा गया था कि इंजन चालू होने से बन रही कार्बन मोनोक्साइड गैस का जहरीला धुआँ ट्यूब में से होकर कार के भीतर जा रहा था। पराशर ने कांपते हाथों से ट्यूब को पाइप से अलग किया। फिर उसने कार के भीतर हाथ डालकर इंजन बंद किया और कार के चारों दरवाजे खोल दिए। वह बेहद आतंकित था। वह मरने से बाल बाल बचा था। अभी तक कार्बन मोनोक्साइड गैस के जहरीले धुएँ ने उसकी जान ले ली होनी चाहिए थी, लेकिन पता नहीं किस अदृश्य शक्ति ने उसे बचा लिया था। कार्बन मोनोक्साइड गैस से होने वाली मौत के बारे में एक बात वह जानता था। उसमें आदमी बड़े मीठे सपने लेता हुआ नींद में ही खुशी खुशी मौत के आगोश में पहुँच जाता था और उसे खबर भी नहीं होती थी। बाद में लाश के चेहरे पर भी बड़ी तृप्ति और संतोष की मुस्कराहट पाई जाती थी। वर्टिकल बार। वे दोनों बदमाश उसे ऐसी मौत क्यों मारना चाहते थे? वह कार का सहारा लिए खड़ा रहा और कार के भीतर धुआँ साफ होने की प्रतीक्षा करने लगा। वह अपनी मौजूदा हालत की कोई समझ में आने वाली वजह सोचने की कोशिश करने लगा। कुफरी माया को बहुत प्रिय थी और उसे स्कीइंग का बड़ा शौक था। शादी के बाद जो चंद छुट्टियाँ पराशर कॉलेज से लेने में कामयाब हो सका था, उनमें वे दोनों रोज वहाँ आया करते थे। कुफरी के साथ उनके शुरुआत के विवाहित जीवन के कई रोमांटिक क्षण जुड़े हुए थे। वे दोनों बदमाश निश्चय ही बहुत चालाक थे। वे उसे मरने के लिए जानबूझकर कुफरी में छोड़कर गए थे ताकि बाद में यह समझा जाता कि पुराने दिनों की रंगीन यादों ने पराशर को कुफरी में आकर आत्महत्या करने के लिए प्रेरित किया था।
लेकिन उन बदमाशों को कुफरी की उनके लिए किसी ऐसी अहमियत की कैसे खबर हो सकती थी? सिर्फ एक ही तरीके से मस्तिष्क ने जवाब दिया था। धीरे धीरे सक्रिय होते उसके। जरूर उस हरामजादे सतीश ने उन्हें बताया होगा। सतीश लगता था पूरी तरह से उन बदमाशों के काबू में। तब तक भीतर से गैस छंट चुकी थी। बाहर की सर्दी अब उसे नाकाबिले बर्दाश्त लग रही थी। हो रही थी। उस ट्यूब का दूसरा सिरा कार के पृष्ठभाग में बने कार के उस पाइप से जुड़ा हुआ था जिसमें से इंजन का धुआँ बाहर निकलता था। ट्यूब को पाइप से प्लास्टिक टेप की सहायता से इस प्रकार जोड़ जोड़ा गया था कि इंजन चालू होने से बन रही कार्बन मोनोक्साइड गैस का जहरीला धुआँ ट्यूब में से होकर कार के भीतर जा रहा था। पराशर ने कांपते हाथों से ट्यूब को पाइप से अलग किया। फिर उसने कार के भीतर हाथ डालकर इंजन बंद किया और कार के चारों दरवाजे खोल दिए। वह बेहद आतंकित था। वह मरने से बाल बाल बचा था। अभी तक कार्बन मोनोक्साइड गैस के जहरीले धुएँ ने उसकी जान ले ली होनी चाहिए थी, लेकिन पता नहीं किस अदृश्य शक्ति ने उसे बचा लिया था। कार्बन मोनोक्साइड गैस से होने वाली मौत के बारे में एक बात वह जानता था। उसमें आदमी बड़े मीठे सपने लेता हुआ नींद में ही खुशी खुशी मौत के आगोश में पहुँच जाता था और उसे खबर भी नहीं होती थी। बाद में लाश के चेहरे पर भी बड़ी तृप्ति और संतोष की मुस्कराहट पाई जाती थी। वर्टिकल बार। वे दोनों बदमाश उसे ऐसी मौत क्यों मारना चाहते थे? वह कार का सहारा लिए खड़ा रहा और कार के भीतर धुआँ साफ होने की प्रतीक्षा करने लगा। वह अपनी मौजूदा हालत की कोई समझ में आने वाली वजह सोचने की कोशिश करने लगा। कुफरी माया को बहुत प्रिय थी और उसे स्कीइंग का बड़ा शौक था। शादी के बाद जो चंद छुट्टियाँ पराशर कॉलेज से लेने में कामयाब हो सका था, उनमें वे दोनों रोज वहाँ आया करते थे। कुफरी के साथ उनके शुरुआत के विवाहित जीवन के कई रोमांटिक क्षण जुड़े हुए थे। वे दोनों बदमाश निश्चय ही बहुत चालाक थे। वे उसे मरने के लिए जानबूझकर कुफरी में छोड़कर गए थे ताकि बाद में यह समझा जाता कि पुराने दिनों की रंगीन यादों ने पराशर को कुफरी में आकर आत्महत्या करने के लिए प्रेरित किया था। लेकिन उन बदमाशों को कुफरी की उनके लिए किसी ऐसी अहमियत की कैसे खबर हो सकती थी? सिर्फ एक ही तरीके से मस्तिष्क ने जवाब दिया था।
धीरे धीरे सक्रिय होते उसके। जरूर उस हरामजादे सतीश ने उन्हें बताया होगा। सतीश लगता था पूरी तरह से उन बदमाशों के काबू में। तब तक भीतर से गैस छंट चुकी थी। बाहर की सर्दी अब उसे नाकाबिले बर्दाश्त लग रही थी। वह कार में बैठ गया। उसने चारों दरवाजे बंद कर लिए, लेकिन पिछले दरवाजों की दोनों खिड़कियां खोल दीं। बैठने से उसे तनिक राहत महसूस हुई। उसने अपने ओवरकोट को मजबूती से अपने गिर्द लपेट लिया और जबड़े भींचकर दांतों को बजने से रोका। कुफरी का उजाड़ इलाका रात के उस वक्त उसे भुतहा लग रहा था और माहौल की दहशत उस पर तारी हो रही थी। वर्टिकल बार। कैसी बेहूदी मौत मरने जा रहा था वह। अगर इत्तफाक से उसका हाथ हैंडल पर पड़ जाने की वजह से दरवाज़ा न खुल गया होता और वह कार से बाहर न जा गिरा होता तो उसकी मौत निश्चित थी। फिर यही समझा जाता कि अपनी बीवी का कत्ल कर चुकने के बाद अपने अंजाम से घबराकर या अपनी करतूत के पश्चाताप की नीयत से उसने आत्महत्या कर ली थी। वकील के घर के सामने दोनों आदमियों से पड़ी मार का कोई निशान उसके शरीर पर अगर बरामद हो भी जाता तो उसे उस पहली मार की दस्तावेज समझा जाता जो दो दिन पहले उसे कचहरी के कंपाउंड में पड़ी थी। कैसी होशियारी से उसका सफाया करने का सामान किया गया था। पुलिस को उससे कोई हमदर्दी नहीं था। वे बड़ी खुशी से उसकी मौत को आत्महत्या का केस करार दे देते। इस प्रकार वे माया की हत्या के केस में उसके खिलाफ सबूत जुटाने की जहमत से भी बच जाते। फिर केस अगर इस ढंग क्लोज होता तो कोई उन्हें आकर माया की तलाश करने के लिए कहने वाला न होता। इस प्रकार वे दोनों बदमाश बड़े इत्मीनान से जैसी चाहते माया से मनमानी करते। माया आखिर औरत थी। कब तक वह उन बदमाशों के जुल्म का मुकाबला कर सकती थी? और अगर पराशर मर जाता तो वक्त की तो उन्हें कमी होती नहीं। तब एकाएक उसे एहसास हुआ कि वह इंतहाई कीमती वक्त बर्बाद कर रहा था। उसे माया के पास पहुंचना था। उस विकट संकट की घड़ी में उसकी बीवी को उसकी मदद की जरूरत थी। उसने कार का इंजन चालू किया और उसे घुमाकर वापस शिमले को जाती सड़क पर डाला। बर्फबारी की वजह से रास्ता इतना खराब था कि उसे चींटी की रफ्तार से कार चलानी पड़ रही थी। रास्तों से होता हुआ वह आगे बढ़ता रहा। सुबह छह बजे के करीब वह लक्कड़ बाजार पहुंचा।
लोगों के घरों में अखबार डालते एक हॉकर से उसने एक अखबार खरीदा। उसने देखा अखबार के मुखपृष्ठ पर ही छपा था। हत्या का संदिग्ध अपराधी। कॉलेज प्रोफेसर फरार। अखबार वालों न पता नहीं कहाँ से उसकी एक तस्वीर भी हासिल कर ली थी जो खबर के साथ छपी थी। तस्वीर काफी पुरानी थी, लेकिन पराशर के किसी परिचित को उसमें पराशर को पहचानने में कोई दिक्कत नहीं हो सकती थी। वह सोचने लगा, जब यह अखबार लोगों के हाथ में पहुंचेगा तो क्या सोचेंगे लोग उसके बारे में? कॉलेज में तो जरूर थू-थू हो जाएगी उसके नाम पर। क्या कोई मानेगा कि वह फरार नहीं था बल्कि खुद कत्ल का शिकार होने जा रहा था? क्या कोई मानेगा कि वह निर्दोष था? उसने जल्दी जल्दी सुर्खी के नीचे छपी खबर को पढ़ा। खबर में तकरीबन वही कुछ था जो पिछले रोज के अखबार में भी छप चुका था। खबर में इस बात पर विशेष जोर दिया गया था कि सारे राज्य की पुलिस बड़ी मुस्तैदी से उसकी तलाश कर रही थी और यह कि इस बार उसके पकड़े जाने पर उस पर विधिवत चार्ज लगाकर उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाना अवश्यंभावी था। पराशर ने एक गहरी सांस ली और कार आगे बढ़ा दी। तब तक सड़क पर थोड़ी बहुत आवाजाही शुरू हो गई थी। उसने कार को अपनी ससुराल के लकड़ी के मकान के आगे जाकर रोका। उसने इग्निशन बंद किया और कार से बाहर निकला। उसने अपने आप से एक सवाल किया, क्या माया उस इमारत में थी? अगर वह वहां हुई तो किस हालत में होगी वो? उसके शरीर में भय की झुरझुरी दौड़ गई। भयभीत वह अपने लिए नहीं था, भयभीत था वह माया के लिए और इस बात से कि भीतर पता नहीं उसे कैसे माहौल से दो चार होना पड़ने वाला था। उसने सड़क पार की। एकाएक वह ठिठका। सड़क पर उस मकान से थोड़ा परे वही काली एम्बेसडर कार खड़ी थी जिसमें से उसने वीरू और उसके लंबे चौड़े साथी को तब निकलते देखा था जब वह छोटे शिमले में वकील दीनदयाल शास्त्री के घर के सामने पहुंचा था। वह कार के समीप पहुंचा। उसने देखा कार के चारों दरवाजे मजबूती से बंद थे और अंधेरे में कार के शीशों से भीतर झांकना संभव नहीं था। वह कार वहां क्या कर रही थी? क्या वे दोनों बदमाश उस वक्त सतीश वाले मकान के भी मौजूद थे या वे आसपास ही कहीं रहते थे?
वह वापस सतीश वाले मकान पहुँचा। वह कुछ क्षण वहीं ठिठका खड़ा रहा। उसने देखा डाकखाने वाली इमारत के और उस इमारत बीच में एक पतली सी गली थी। उस गली की तरफ पराशर का ध्यान तब नहीं गया था जब वह पहली बार वहां आया था। वह कुछ सोचकर उस अंधेरी गली में दाखिल हो गया। गली निहायत गंदी थी। सारे रास्ते में गंदगी और कचरा फैला हुआ था, लेकिन उसमें से वह सतीश वाले मकान के पहलू में देख सकता था। उसने देखा कि इमारत की ऊपरी मंजिल की उस ओर खुलने वाली एक खिड़की में रोशनी थी। उसके देखते ही देखते एक साया खिड़की के सामने से गुजरा। खिड़की में न केवल रोशनी थी, बल्कि भीतर कोई मौजूद भी था। उसने देखा कि उस गली में पहली मंजिल की दो और खिड़कियां भी खुलती थीं, लेकिन मकान का उस गली में खुलने वाला कोई दरवाजा नहीं था। मकान में दाखिल होने के लिए सिर्फ सामने सड़क पर ही एक दरवाजा था। वह वापस सड़क की तरफ बढ़ा। तभी उसका पैर किसी भारी चीज से टकराया जो एक टन की आवाज के साथ परे को लुढ़की। वह तनिक लड़खड़ाया और फिर संभल गया। गली के दहाने से आती मध्यम सी रोशनी में उसने देखा कि वह लोहे की एक लंबी सी छड़ थी। पराशर ने झुककर वह छड़ उठा ली और उसे अपने हाथ में तोलता हुआ सामने सड़क पर पहुंचा। वह छड़ हाथ लग जाने की वजह से उसे ऐसा इत्मीनान महसूस हो रहा था जैसे कोई बहुत तगड़ा हथियार उसके हाथ में आ गया था। उसने मुख्य द्वार पर आकर दस्तक दी। कोई प्रतिक्रिया न हुई। उसने लोहे की छड़ से दरवाजा खटखटाया। इस बार प्रतिक्रिया हुई। इमारत की निचली मंजिल के कोने की एक खिड़की में एकाएक रोशनी प्रकट हुई। पराशर प्रतीक्षा करने लगा। कुछ क्षण बाद भीतर से दरवाजे की ओर बढ़ते कदमों की आहट सुनाई दी। फिर दरवाजा खुला। चौखट पर सतीश प्रकट हुआ। उसके बाल बिखरे हुए थे और वह अपने जिस्म पर एक कंबल लपेटे हुए था। कंबल से बाहर झांकती उसकी नंगी बाहें भी इस बात की चुगली कर रही थीं कि वह सीधा बिस्तर से निकलकर आया था। क्या है, वह आंखें मिचमिचाता हुआ बोला। पराशर ने अनुभव किया कि उसके मुंह से उस वक्त भी पिछली रात को पी किसी घटिया व्हिस्की की गंध आ रही थी। फिर एकाएक उसने पराशर को पहचान किया। तुम, वह हैरानी से बोला, यहाँ।
मैं अपनी बीवी को लेने आया हूँ, पराशर सहज स्वर में बोला। सतीश ने एक बार फिर जोर से आंखें मिचमिचाई, गौर से उसकी तरफ देखा और फिर हैरानी से बोला, तुम पागल तो नहीं हो गए हो? नहीं, पराशर पूर्ववत सहज भाव से बोला, मेरा दिमाग एकदम दुरुस्त है। तो फिर क्यों सुबह सवेरे आकर मूर्खों जैसी बातें कर रहे हो? तुम्हें मेरे यहां आने से ऐतराज है? पराशर उसे घूरता हुआ बोला। हाँ। क्यों? मैं तुम्हारा जीजा हूं। यह मेरी ससुराल है। क्या भूल गए? वह हड़बड़ाया। तुम अपनी बहन से मिलने मुझसे चोरी छुपे मेरे घर आ सकते हो। मैं अपनी बीवी से मिलने तुम्हारी जानकारी में तुम्हारे घर नहीं आ सकता। लेकिन माया यहां नहीं है। नहीं है तो न सही, मुझे भीतर तो आने दो, साले साहब। सतीश ने रास्ता नहीं छोड़ा। पराशर ने जबरन उसे एक ओर धकेला और भीतर दाखिल हुआ। अपने पीछे उसने दरवाजा बंद कर दिया। बोला, तुम आजाद कैसे घूम रहे हो? एकाएक सतीश। क्या मतलब? पराशर बोला। मैंने सुना है पुलिस को तुम्हारी बड़ी सख्त तलाश है। तुम अभी तक पकड़े कैसे नहीं गए? पराशर ने गौर से सतीश की सूरत देखी। वीरू और उसके साथी से वह छोकरा चाहे कितना भी घुला मिला हुआ था, लेकिन लगता था कि उन लोगों की पराशर को मार डालने की कोशिश की सतीश को खबर नहीं थी। मेरी खुशकिस्मती, पराशर लापरवाही से बोला, जो मैं अभी तक नहीं पकड़ा गया। अब क्या चाहते हो तुम? अपनी बीवी। मैं पहले ही कह चुका हूं, माया यहां नहीं है। मैं खुद इस बात की तसल्ली करना चाहता हूं कि वह यहां नहीं है। लेकिन मैं जो कह रहा हूं कि मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास नहीं। कैसे होगी तुम्हारी तसल्ली? मुझे सारे घर का चक्कर लगाने दो। हरगिज नहीं। मैं बूढ़े और छाया की नींद में खलल नहीं पड़ने देना चाहता। तुम्हारा बाप मुझे आया जानकर खुश होगा। क्या भूल गए कि तुमने खुद अनुवाद करके बताया था कि मेरे जैसा दामाद हासिल होना उसके लिए बहुत इज्जत की बात थी। और छाया, वह तो पागल है। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरे ससुर को और मेरी साली को मेरी वजह से थोड़ी तकलीफ उठा लेने में कोई एतराज नहीं होगा। सतीश कुछ क्षण खामोश रहा और फिर बड़े असहाय भाव से बोला, देखो, मेरी बात मानो। इस वक्त तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम फौरन यहाँ से चले जाओ और जाकर उन दो हत्याओं के इल्जाम में गिरफ्तार हो जाऊं जो मैंने नहीं की। पराशर साहब, आप, मैं इस मकान की तलाशी लिए बिना यहां से नहीं जाने वाला। पराशर दृढ़ स्वर में बोला। देखो, सतीश के स्वर में एक क्षण के लिए जो अदब पैदा हुआ था वह फिर गायब हो गया। मैं रिश्तेदारी का लिहाज नहीं करूंगा। मैं अभी पुलिस को बुला लूंगा। बुलाओ, पराशर बड़े इत्मीनान से बोला, मुझे कोई ऐतराज नहीं। अच्छा मेरे बाप, वह हथियार डालता हुआ बोला, जो जी में आए करो। बाप नहीं, पराशर ने संशोधन किया, जीजा। जीजाजी और धीरे बोलो वरना तुम्हारे असल बाप की नींद में खलल पड़ जाएगा। सतीश ने दांत पीसे। पराशर ने उसकी परवाह नहीं की। वह आगे बढ़ा। सबसे पहले वह उस कमरे में पहुंचा जहां जब वह पहली बार आया था तो उसे बिठाया गया था। खस्ताहाल डाइनिंग टेबल पर हाईलैंड चीफ की एक खाली बोतल और तीन गिलास पड़े थे। तीनों में से किसी गिलास पर भी लिपस्टिक का दाग नहीं था। आगे बढ़ो, सतीश बोला। उधर कहां जा बढ़ने के स्थान पर उस दरवाजे। पराशर ने उत्तर नहीं दिया। वह चौखट लांघकर कमरे में पहुंचा। उस कमरे में अंधेरा था, लेकिन उससे अगले कमरे में रोशनी थी। बंद दरवाजे के नीचे से रोशनी की लकीर झलक रही थी। पराशर आगे बढ़ा। एकाएक सतीश लपककर आगे बढ़ा और उसका रास्ता रोककर खड़ा हो गया। वह छाया का कमरा है, वह बोला, तुम्हें मालूम है वह छाया का कमरा है। रास्ते से हटो। तुम्हारी शक्ल देखकर उस पर पागलपन का दौरा पड़ जाएगा। मैंने तुम्हें पहले ही बताया है कि रास्ते से हटो। पराशर लोहे की छड़ वाला अपना हाथ ऊंचा उठाता हुआ बोला।
होठों में पराशर को कोसता हुआ सतीश एक ओर हट गया। पराशर आगे बढ़ा और बंद दरवाजे के सामने आ खड़ा हुआ। छाया जाग रही है, उसने पूछा। नहीं, सतीश बोला, सोई पड़ी है। तो फिर उसके कमरे की बत्ती क्यों जल रही है? वह बत्ती जलाकर ही सोती है। यह कोने का कमरा है न? इसकी खिड़की बाहर सड़क पर खुलती है न? हाँ। क्यों पूछ रहे हो? मेरे दरवाजा खटखटाने से पहले तो यह बत्ती नहीं जल रही थी। सतीश का चेहरा लाल हो गया। पराशर ने उसे घूरकर देखा। वह निगाहें चुराने लगा। अभी मुझे दरवाजा खोलने तुम छाया के कमरे में से उठकर गए थे। पराशर उसे पूर्ववत घूरता हुआ बोला। सतीश ने उत्तर नहीं दिया। छाया वाकई तुम्हारी सगी बहन है। तुम अपना काम करो। सतीश उखड़कर बोला, तुम्हें इन बातों से कोई मतलब नहीं होना चाहिए। दरवाजा खोलो। खुद खोल लो। पराशर ने दरवाजे को धक्का दिया और भीतर कदम रखा। छाया सोई हुई नहीं थी। वह पलंग पर चित लेटी हुई थी और एकटक छत की ओर देख रही थी। उसके चेहरे पर परम संतुष्टि के भाव थे। पराशर ने देखा वह विशाल पलंग के परले सिरे पर लेटी हुई थी। पलंग के दरवाजे की ओर वाली साइड में उसके तकिए की बगल में एक तकिया और लगा हुआ था और उस ओर से रजाई यूँ हटी हुई थी जैसे अभी अभी कोई वहाँ से उठकर गया था। उधर से रजाई उठी होने की वजह से ही पराशर को मालूम हो रहा था कि छाया एकदम पलंग पर नंगी लेटी हुई थी, लेकिन उसे इस बात की कोई परवाह नहीं मालूम होती थी। पराशर के आगमन की आहट पाकर उसने दरवाजे की तरफ गर्दन घुमाई। फिर उसके होठों पर एक रहस्यपूर्ण मुस्कराहट आई और उसके गले से फिर वही अजीब सी घरघराहट की आवाज निकलने लगी जो पराशर पहले भी सुन चुका था। पराशर सतीश की तरफ घूमा। हरामजादे! वह दांत पीसकर नफरत भरे स्वर में बोला, कमीने, मोरी के कीड़े। सतीश ने लापरवाही से कंधे झटकाए और धीरे से बोला, जो मर्जी कह लो, लेकिन जो कुछ हूं मैं हूं। तुम्हें क्या? शायद इसीलिए माया इस घर में रहने को तैयार नहीं थी। शायद इसीलिए मेरे सामने अपने परिवार का जिक्र करना उसे गवारा नहीं था।
सतीश ने आगे बढ़कर रजाई का एक कोना पकड़ा और छाया की नंगी छाती ढक दी। छाया ने उनकी तरफ से गर्दन फिरा ली थी और पूर्ववत छत की ओर देखने लगी थी। तमाशा खत्म हुआ, सतीश बोला, अब चलो। पराशर घूमा। वह बाहर निकला। सतीश ने उसके पीछे दरवाजा बंद किया और उसके साथ हो लिया। बीच के कमरे में से गुजरते समय पराशर ने ऊपर का रास्ता किधर से है? पूछा। किचन के पिछवाड़े में बरामदा है। सतीश बोला, वहां सीढ़ियां हैं। पराशर बोला। वह डाइनिंग टेबल वाले कमरे में पहुंचा। किचन में से गुजरकर वह पिछवाड़े के छोटे से बरामदे में पहुंचा। एकाएक वह ठिठक गया। ऊपर वाली मंजिल की ओर जाती लड़की की सीढ़ियों के दहाने पर वीरू का लंबा चौड़ा साथी खड़ा था। उसकी टूटी नाक फूलकर पकौड़ा बन चुकी थी और उस पर डॉक्टरों द्वारा ड्रेसिंग में इस्तेमाल किया जाने वाला सफेद टेप चढ़ा हुआ था। हरामजादे, प्रोफेसर के बच्चे, वह दांत पीसकर बोला। उसकी आवाज नाक से निकल रही थी और उसमें अजीब सी घरघराहट थी। मरा नहीं तू। हुई। पराशर की पकड़ लोहे की छड़ पर कस गई। मेरी जान इतनी सस्ती नहीं, वह बोला। एकाएक वीरू के साथी के हाथ में एक रिवाल्वर प्रकट। अच्छा, वह विषभरे स्वर में बोला, अभी देखते हैं। बाके। पराशर के पीछे खड़ा सतीश व्यग्र स्वर में बोला, कोई फसादी बात नहीं होनी चाहिए। तुमने वायदा किया था। बाके के नाम से पुकारे जाने वाले वीरू के उस साथी ने सतीश की बात की परवाह नहीं की। वह पराशर से बोला, यह छड़ फेंक दो। पराशर की पकड़ और मजबूत हो गई। अपनी बीवी की खैरियत चाहते हो तो छड़ फेंक दो। बाके फिर बोला। ने वह यहां है? पराशर ने पूछा। छड़ फेंक दो वरना यहां तुम्हें अपनी बीवी के दर्शन ऐसी हालत में होंगे कि तुम्हारे प्राण कांप जाएंगे। पराशर ने छड़ अपनी उंगलियों से निकल जाने दी। लड़की के फर्श पर वह तनिक झंझनाई और फिर स्थिर हो गई। सतीश ने नीचे झुककर छड़ उठा ली और बाके से बोला, उसने बताया कि माल कहाँ है।
पॉन्ट। अभी नहीं। बाके बड़े विश्वास के साथ बोला, लेकिन बताएगी। जरूर बताएगी। यह अड़ंगा वह पराशर की तरफ संकेत करता हुआ बोला, बीच में न आ गया होता तो अभी तक बता भी चुकी होती। फिर वह पराशर से संबोधित हुआ, प्रोफेसर साहब, अभी तक तो तुम्हें ऊपर धर्मराज के हाजिरी रजिस्टर में दस्तखत करते होना चाहिए था। तुम जिंदा कैसे बच गए? बच गया किसी तरह, पराशर लापरवाही से बोला। क्या कोई मददगार पहुंच गया था? नहीं। तो फिर कार से बाहर कैसे निकले? निकल आया किसी तरह। तुम? बाके सतीश उलझनपूर्ण स्वर में बोला, क्या चक्कर है? कोई चक्कर नहीं, बाके बोला। फिर भी? सतीश ने जिद की। अरे कहा न कोई चक्कर नहीं। लेकिन यह कुछ नहीं बताएगा तुम्हें। पराशर बोला। अपनी करतूत अपने मुंह से बयान करने में इसे शर्म आ रही है। साले साहब, तुम्हें शायद मालूम नहीं है कि तुम कितने खतरनाक हत्यारों में फंसे हुए हो। मतलब? तुम्हारे इस यार ने और इसके वीरू नाम के साथी ने मेरा कत्ल करने की कोशिश की थी। अपनी तरफ से तो ये लोग मुझे कब का मरा समझ चुके थे, लेकिन मेरी तकदीर अच्छी थी जो मैं बच गया। क्या किया था इन्होंने? इन्होंने मुझे बेहोश करके मेरी कार में डाल दिया था और फिर कार का इंजन स्टार्ट करके एग्जास्ट पाइप के साथ एक ट्यूब जोड़कर उसके रास्ते पेट्रोल जलने से बनने वाली कार्बन मोनोक्साइड गैस कार में छोड़कर मेरी हत्या करने की कोशिश की थी। पराशर को यह देखकर बड़ी निराशा हुई कि उस सनसनीखेज खबर के जिस प्रभाव की वह सतीश पर अपेक्षा कर रहा था, वह उसे होता दिखाई नहीं दिया। वेरी गुड, सतीश बोला, फिर सुबह जब तुम्हारी लाश मिलती तो पुलिस यही समझती कि अपनी बीवी की हत्या करने के बाद पश्चाताप के तौर पर तुमने आत्महत्या कर ली। सतीश पराशर तिरस्कारपूर्ण स्वर में बोला, तुम्हारी बहन विधवा हो जाए, इस बात से तुम्हें कोई ऐतराज नहीं। कैसे भाई हो तुम? पॉन्ट। मैं कैसा भाई हूं? सतीश विष भरे स्वर में बोला, यह अभी तुमने छाया के कमरे में देखा नहीं। माया कहाँ है? पराशर बाके की तरफ घूमा। ऊपर। तुम्हें सूझा कैसे कि माया यहां हो सकती थी? बाके बोला।
तुम लोगों की सतीश से सांठगांठ की वजह से। पराशर बोला, माया को छिपाकर रखने के लिए और उस पर जुल्म ढाने के लिए शिमले में इससे बेहतर जगह और कहाँ हासिल होती तुम्हें थी। ओह, और फिर बाहर तुम्हारी कार भी खड़ी है। ओह, यानी कि तुम्हें हमारे भी यहीं होने की उम्मीद। हाँ, फिर भी यहाँ यूँ अकेले चले आने की हिम्मत हो गई तुम्हारी? मैं अकेला नहीं आया हूँ। मेरे साथ सशस्त्र पुलिस की एक टुकड़ी है जो इस मकान के बाहर तुम्हारे स्वागत में बड़ी मुस्तैदी से खड़ी है। बांके ने जोर का अट्टहास किया। जी भरकर हंस चुकने के बाद वह बोला, घिस रहे हो मास्टर जी। पुलिस के तो पास भी फटकने की तुम हिम्मत नहीं कर सकते। पुलिस के पास गए होते तो तुम इस वक्त जेल में होते। मैं पुलिस को अपनी सफाई पेश कर चुका हूँ और उन्हें अपनी बेगुनाही का विश्वास दिला चुका हूँ। बांके के नेत्र सिकुड़ गए। वह कई क्षण संदिग्ध निगाहों से पराशर को घूरता रहा। फिर उसने सीढ़ियों की तरफ गर्दन घुमाई और आवाज लगाई, वीरू। हाँ। ऊपर से वीरू की आवाज आई, जरा बाहर का एक चक्कर लगाकर आओ। क्यों? प्रोफेसर साहब कह रहे हैं कि ये पुलिस को साथ लेकर आए हैं। झूठ बोल रहा है ये। फिर भी देख आने में क्या हर्ज है। यहाँ माया अकेली रह जाएगी। तुम उसकी चिंता मत करो। बांके अश्लील भाव से पराशर की ओर देखकर हंसता हुआ बोला, वह तो हमारी जान है। वह हमें यूँ छोड़कर नहीं जा सकती। उसे बता दो कि उसका मर्द यहाँ आया हुआ है और इतना भर कह दो कि अगर उसने कोई शरारत करने की कोशिश की तो इस बार हम इस प्रोफेसर के बच्चे की तिक्का बोटी किए बिना नहीं मानेंगे। हमारी माया जान छिड़कती है, इस पढ़े लिखे बंदर पर वर्टिकल बार देख लेना, वह अपनी जगह से हिलने तक की भी हिम्मत नहीं करेगी। अच्छी बात है। खामोशी छा गई। थोड़ी देर बाद सीढ़ियां उतरकर वीरू नीचे पहुंचा। उसके हाथ में भी रिवाल्वर थी। उसने यूं पराशर की तरफ देखा जैसे वह कोई अजूबा हो। मैंने तुम्हारी आवाज सुनी तो मुझे अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ। वह बोला, तुमने समझा कि मेरा भूत आ गया है। पराशर व्यग्यपूर्ण स्वर में बोला।
बिल्कुल यही समझा मैंने। पराशर एक खोखली हँसी हंसा वर्टिकल बार। तुम वाकई पुलिस साथ लेकर यहाँ आए हो। अभी खुद ही जान जाओगे। वीरू ने अपना रिवाल्वर वाला हाथ अपने कोट की जेब में डाल लिया और बाके से बोला, मैं देखकर आता हूँ। बाके ने सहमति में सिर हिलाया। वीरू वहाँ से चला गया। बरामदे में दीवार के पास एक स्टूल पड़ा था। उसकी ओर संकेत करता हुआ बाके बोला, बैठ जाओ। मैं ऊपर जाना चाहता हूँ। पराशर बोला, क्यों? बीवी का गम सता रहा है। हाँ। चुपचाप उधर बैठ जाओ, बाके कर्कश स्वर में बोला, वरना गोली मार दूँगा। वीरू के लौट आने से पहले तुम ऐसी हिम्मत नहीं कर सकते। पराशर मुस्कराकर बोला, तुमने गोली चलाई तो वीरू से पहले गोली की आवाज बाहर पहुँच जाएगी। यहाँ से भागने का रास्ता केवल एक है और उधर से पुलिस भीतर दाखिल हो रही होगी। फिर तुम्हारा क्या होगा? तुम खामखा हमें डरा रहे हो। बाहर पुलिस नहीं है। वर्टिकल बार बोला, तो फिर चलाओ गोली, पराशर चैलेंज भरे स्वर में। उसकी जरूरत नहीं। तुम्हारा थोबड़ा गोली चलाए बिना भी बंद किया जा सकता है। सतीश जरा छड़ का एक करारा हाथ जमाना अपने जीजाजी की खोपड़ी पर। यह ऐसा हौसला नहीं कर सकता, पराशर अपने पीछे खड़े सतीश की ओर घूमने का उपक्रम किए बिना बोला, इसने अभी सिर्फ संगत शुरू की है दादा लोगों की। यह दादा बना नहीं है अभी। सतीश, इसकी बातों पर मत जाना सतीश। ये लोग हत्यारे हैं, फांसी पर लटकने वाले हैं। तुमने अभी तक इनकी मामूली मदद की है, जिसकी वजह से या तो तुम वादा माफ गवाह बनकर छूट जाओगे और या बड़ी हद तक चार महीने की सजा पा जाओगे, लेकिन अगर तुमने मुझ पर आक्रमण किया तो फिर तुम पर इरादाए कत्ल का चार्ज लगेगा और तुम दस साल के लिए नप जाओगे। हो तो तुम अक्ल के अंधे, लेकिन तुमसे इतनी उम्मीद मुझे जरूर है कि तुम अपना भला बुरा बखूबी समझ सकते हो। अबे साले प्रोफेसर के बच्चे, एकाएक बाके चिल्ला पड़ा, लौंडे को बहका रहा है। सीधे सीधे स्टूल पर बैठ जा वरना मैं तेरी खोपड़ी तो अभी खोल दूँगा। अच्छा मेरे बाप, पराशर भयभीत होने का अभिनय करता हुआ बोला। वह दीवार के पास पड़े स्टूल की तरफ बढ़ा। वह यूँ नीचे को झुका जैसे वह उसे लड़की के।
उबड़खाबड़ फर्श पर स्थिर करके उस पर बैठना चाहता हो, लेकिन फिर एकाएक उसने स्टूल उठा लिया और उसे बिजली की फुर्ती से बाके पर फेंक मारा। स्टूल बाके की छाती पर लगा। रिवाल्वर उसके हाथ से निकलकर हवा में उछली, जो पराशर ने हवा में ही लपक ली। वर्टिकल बार बाके भर भराकर पीछे सीढ़ियों पर ढेर हो गया। पराशर ने रिवाल्वर उसकी तरफ तान दी और कर्कश स्वर में बोला, खबरदार। बाके को जैसे सांप सूंघ गया। पराशर रिवाल्वर ताने सीढ़ियों के पास गिरे बाके की ओर बढ़ा। बाके की आंखों में भय की छाया तैर गई। वह अपने आप में सिकुड़कर रह गया। पराशर उसके सिर पर आ खड़ा हुआ। उसने रिवाल्वर की नाल बाके के माथे से लगा दी। बाके के छक्के छूट गए। भय के अतिरेक से उसकी आंखें बंद हो गईं। पराशर ने अपना बायां हाथ बढ़ाकर उसकी नाक पर लगे टेप को इतनी जोर का झटका देकर उखाड़ा कि अगर टेप न उखड़ता तो जैसे उसकी टूटी नाक उखड़कर पराशर के हाथ में आ जाती। बाके के मुंह से एक घुटी हुई चीख निकली। उसकी नाक से फिर खून बहने लगा और उसकी ठोड़ी से नीचे टपकने लगा। पराशर सतीश की तरफ घूमा। बोला बोला, अब तुम्हारा क्या इरादा है? वह कहर भरे स्वर में। मेरा कोई इरादा नहीं है, सतीश आतंकित भाव से। पक्की बात? हाँ। तो जाकर दरवाजा भीतर से बंद कर आओ और छड़ लेकर इसके सिर पर खड़े हो जाओ। पीड़ा के आधिक्य से अभी यह बेहोश हो गया मालूम होता है। होश में आने पर अगर यह सीढ़ियों से उठने की कोशिश करे तो छड़ का एकाध हाथ उसके सिर पर जमा देना। समझ गए? सतीश ने सहमति में सिर हिलाया। चलो। वह लपक कर किचन में घुस गया। पराशर दो दो सीढ़ियां फांदता हुआ ऊपर भागा। ऊपर एक ही कमरे में रोशनी थी। वह उसकी तरफ लपका। भीतर दाखिल होने पर उसने पाया कि वह वही कमरा था जिसकी खिड़की में उसने गली में से रोशनी देखी थी। कमरे में माया मौजूद थी। उसने दरवाजा भीतर से बंद कर लिया। माया की हालत देखकर उसका दिल भर आया। उसने एक घटिया सा सूती ड्रेसिंग गाउन पहना हुआ था, जो तार तार होकर धज्जियों की तरह उसके जिस्म पर झूल रहा था। उसकी ब्रेसियर का एक स्ट्रैप टूट चुका था, जिसकी वजह से एक वक्ष पर से कपड़ा बार बार सरक जाता था। उसका चेहरा फूला हुआ था और उसके गालों पर उछल आए उंगलियों के निशान अपनी कहानी खुद कह रहे थे।
उसकी एक आंख इतनी सूज आई थी कि काली होकर बंद हो गई थी। उसके सारे जिस्म पर लाल लाल खरोंचे दिखाई दे रही थीं और वह एक पलंग पर गठरी सी बनी बैठी ठंड से कांप रही थी। माया, वह धीरे से बोला। उसने अपने घुटनों पर से सिर उठाया। पराशर पर निगाह पड़ते ही उसकी आंखों में एक चमक पैदा हुई जो फौरन बुझ गई। तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था, वह ऐसे क्षीण स्वर में बोली कि वह बड़ी मुश्किल से सुन पाया वह क्या कह रही थी। मैं तुम्हें लेने आया हूं। तुम मूर्ख हो। तुम्हारी जान जा सकती है। जानता हूं। जब जानते हो तो क्यों आए यहां? दो वजह हैं। क्या? एक वजह तो यह है कि पुलिस समझती है कि मैंने तुम्हारा कत्ल कर दिया है। अपने को बेगुनाह साबित करने के लिए मेरे लिए तुम्हें जिंदा तलाश करना जरूरी था। और दूसरी वजह, पराशर पलंग के समीप पहुंचा। उसने रिवाल्वर पलंग पर एक ओर रख दी। फिर उसने अपना ओवरकोट उतारा और उससे माया के शरीर को अच्छी तरह ढक दिया। अंत में वह धीरे से बोला, क्या दूसरी वजह बताने की जरूरत है, माया? वह रोने लगी। उसके सूजे हुए गालों पर आंसुओं की धारें बह निकलीं। बोला, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं। पराशर पूर्ववत धीरे से। अभी भी? माया घुटे स्वर में बोली, मेरे बारे में इतना कुछ सुन चुकने के बाद भी। हाँ। क्यों? क्योंकि तुम मेरी बीवी हो, मेरी धर्मपत्नी हो, मेरी जीवन संगिनी हो। मैं तुम्हारे काबिल नहीं। क्यों काबिल नहीं तुम मेरे? क्या उन हरामजादों ने तुम्हारे साथ? नहीं। माया एकाएक आतंकित स्वर में चिल्लाई, नहीं नहीं, वो बात नहीं। उन्होंने कोशिश तो बहुत की, लेकिन मैंने उन्हें कामयाब नहीं होने दिया। मेरा ईश्वर गवाह है, मैंने उन्हें कामयाब नहीं होने दिया। मुझे तुम पर पूरा विश्वास है। तुम यहां से चले जाओ। भगवान के लिए तुम यहां से चले जाओ। वर्टिकल बार। मैं तुम्हें लिए बगैर यहां से नहीं जाऊंगा।
मैं यहाँ से नहीं जा सकती। लेकिन क्यों? यह मैं तुम्हें बता नहीं सकती। यह हम बताते हैं। कमरे में वीरू की आवाज़ गूंजी। पराशर चौंक कर आवाज़ की दिशा में घूमा। वीरू दरवाजे के खुले रोशनदान में से भीतर झांक रहा था। उसने अपनी रिवाल्वर माया की तरफ़ तानी हुई थी। पलंग पर पड़ी रिवाल्वर की तरफ़ हाथ बढ़ाने की कोशिश मत करना, उसने चेतावनी दी, वरना मैं माया को शूट कर दूँगा। पराशर पलंग के पास ठिठका खड़ा रहा। दरवाज़ा खोलो। पराशर ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। उसने देखा वीरू सतीश के कंधे पर चढ़ा हुआ था और थोड़ा परे नाक से अभी भी टपकते खून को रुमाल से पोंछता बाके खड़ा था। सतीश ने उसे धोखा दिया था। पराशर को उससे ऐसी ही उम्मीद थी, लेकिन माया के पास पहुँचने की उसे इतनी जल्दी थी कि वह सतीश और बाके का कोई और बेहतर इंतज़ाम नहीं कर सका था। तीनों भीतर घुस आए। बाके ने आगे बढ़कर अपनी रिवाल्वर उठा ली। उसकी सूरत से यूँ लग रहा था जैसे उसका जी तो उसी क्षण पराशर का खून कर देने को चाह रहा था, लेकिन वह किसी प्रकार अपने आप पर जब्त कर रहा था। जो बात तुम्हें तुम्हारी बीवी नहीं बता सकती, वीरू बोला, वह हमसे सुनो। इससे विक्रम सिंह और सुंदरलाल का कत्ल किया है। यह झूठ है। माया चिल्लाई। तुम पढ़े लिखे आदमी हो। तुम खुद सोचो। क्या उन दोनों का काम तमाम किए बिना यह उनसे हीरे हथिया सकती थी? वे इसका भुरता न बना देते। तुम लोग हो कौन? पराशर ने पूछा। हम भी हैं कोई। हमारे बारे में तुम सिर्फ़ इतना जान लो कि हम उन हीरों के तलबगार हैं जो माया ने कहीं छुपा कर रखे हुए हैं। तुम अपनी बीवी को समझाओ कि उन हीरों का पता यह हमें बता दे। हीरे हमारे हाथ लग जाएँ, उसके बाद हमारी तुम्हारी कोई अदावत नहीं। तुम्हें माया की खबर कैसे लगी? सतीश से। हाँ। लेकिन सतीश हड़बड़ाकर बोला, जब मैंने तुम लोगों को माया का पता लगाया था, उस वक्त मुझे यह नहीं मालूम था कि तुम इतना घपला मचाओगे और माया के साथ ऐसा सलूक करोगे।
अब तो मालूम हो गया न बेटा। बाके बोला, जब बड़े लोगों की सोहबत में आए हो तो बड़ी बड़ी बातें होने की उम्मीद भी तो रखो, वैसा हौसला भी तो रखो। पराशर का सतीश का तरफ ध्यान नहीं था। वह माया को देख रहा था। अगर तुम माया से यह उम्मीद कर रहे हो, वीरू बोला कि यह अपनी जुबान से कबूल करेगी कि इसने विक्रम सिंह और सुंदरलाल का कत्ल किया है, तो तुम्हारी अक्ल खराब है। इस बात को यह कभी नहीं मानेगी, खास तौर से तुम्हारे सामने। पराशर खामोश रहा। लड़की तुम पर बुरी तरह फिदा है। यह तुम्हारी निगाहों में अपने आप को गिराना नहीं चाहती, इसलिए यह तुम्हारे सामने हकीकत बयान नहीं कर सकती। इसीलिए इसने चुपचाप तुम्हारी जिंदगी से निकल जाने की कोशिश की थी। हमें मालूम था यह ऐसी करेगी, बाके बोला, इसीलिए हमने माया के पास तुम्हारे हाथ दस हजार रुपए भिजवाए थे, ताकि यह भागने में कोई दिक्कत महसूस न करे। खाली जेब तो कहीं निकल भागना भी मुमकिन नहीं। पैसा हाथ में आ जाने से इसकी भागने की हिम्मत हो गई। और यह टिपटाप क्या बला है? कहाँ बुलवाया था तुमने इसे? कहीं भी नहीं। रुपयों के साथ एक झूठा बेमानी संदेशा तो हमने बात को जांचने के लिए तुम्हें सुना दिया था। वर्टिकल बार। ओह! वीरू यूं हंसा जैसे अपनी होशियारी पर वह खुद खुश हो रहा हो। और यह यादव वाला काम क्या था? पराशर ने पूछा, उस बात का क्या मतलब था? इतना भी नहीं समझे। दिल्ली की ज्वेल रॉबरी ही यादव वाला काम था। लेकिन यादव कौन है? वर्टिकल बार। विक्रम सिंह। उसी का पूरा नाम विक्रम सिंह यादव था। ओह, इसने हीरे कहीं छुपाए हुए हैं। हमें उम्मीद थी कि भागने से पहले यह हीरों को अपने गुप्त स्थान से निकालकर अपने साथ ले जाने के लिए जरूर अपने अधिकार में ले लेगी। इसे भागने के लिए प्रेरित करने के पीछे हमारा यही उद्देश्य था कि हीरे रोशनी में आएं। लेकिन तुम्हारा उद्देश्य पूरा नहीं हुआ मालूम होता, वरना तुम माया के साथ यह सलूक न कर रहे होते जो तुम अभी कर रहे थे। तुम ठीक कह रहे हो। तुम ही इसे समझाओ कि यह हीरों का पता हमें बता दे। एक बार हीरे हमारे हाथ में आ जाएं, उसके बाद तुम्हारा रास्ता अलग होगा और हमारा रास्ता अलग। तुम शिमले में दोबारा हमारी शक्ल तक नहीं देखोगे। बाके बोला।
यानी कि तुम यह बात भूल जाओगे कि मैंने तुम्हारी नाक तोड़ी है। सरासर भूल जाऊँगा नाक के बदले में हम भी तो तुम्हारी कम मरम्मत नहीं कर चुके। हिसाब बराबर, वीरू बोला। पौंट। पराशर ने माया की तरफ़ देखा। ये झूठ बोल रहे हैं। यह तुम्हें बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। हीरे इनके हाथ लगने की देर है कि ये हम दोनों को जान से मार डालेंगे। इसीलिए मैं इनको हीरों का पता नहीं बता रही, माया बोली। हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं। हीरों के अलावा हमारा और किसी बात से कोई मतलब नहीं, वीरू बोला। मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास नहीं, माया बोली। हमारी बात पर विश्वास करने के अलावा तुम्हारे पास और कोई चारा नहीं है। और यह मत भूलो, बाके बोला, कि इस वक्त तुम्हारा यार भी हमारे कब्जे में है। क्या तुम पसंद करोगी कि हमारा कहर प्रोफेसर साहब पर बरसे? अभी तक तो तुम बड़ी बहादुरी से अपनी ज़ुबान बंद रखे रही, लेकिन जब तुम्हारी आँखों के सामने तुम्हारे यार की खातिर तवज्जो करेंगे तो हमें मालूम है कि वह नज़ारा तुमसे बर्दाश्त नहीं होगा। क्या तब भी तुम अपनी ज़ुबान बंद रख सकोगी? माया माया के चेहरे पर दुविधा के भाव आए। माया, पराशर बोला, तुम इनकी बात मान क्यों नहीं लेती हो? क्योंकि मुझे इन पर भरोसा नहीं। माया बोली, लेकिन ये ठीक कह रहे हैं कि इन पर भरोसा करने के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है। और फिर अगर ये अपनी बात से फिर भी जाएँगे तो जिस बुरी हालत में हम इस वक्त हैं, उससे और ज़्यादा बुरी हालत क्या हो सकती है हमारी? यह हुई न समझदारी की बात, वीरू प्रशंसात्मक स्वर में बोला, देखा। पढ़ा लिखा होने के कितने फ़ायदे हैं। अक्ल पर पालिश हो जाती है पढ़ाई लिखाई से। माया। पराशर अनुनयपूर्ण स्वर में बोला, मान जाओ। माया कुछ क्षण खामोश रही और फिर पराजित स्वर में बोली, खीरे तहखाने में भट्टी के पीछे फर्श में दबे हुए हैं। सच कह रही हो न, वीरू बोला। हाँ। माया बोली, अब झूठ बोलने से क्या फ़ायदा? यही तो मैं कह रहा हूँ। अब चलो। बाके बेसब्रेपन से बोला, हमें अंधेरे अंधेरे में ही अपना काम कर लेना है और आधे पौन घंटे में रोशनी हो जाएगी। चलो जल्दी करो। आओ।
तुम वीरू सतीश बोला, कपड़े पहनकर तुम भी हमारे साथ चल रहे हो। लेकिन मैं घर अकेला छोड़कर नहीं आ सकता। सतीश बोला, घर में कौन से डाकू पड़ रहे हैं? वीरू बोला, और पहले हमेशा घर को साथ लेकर जाया करते थे। बाके व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, यह बात नहीं है। तो फिर क्या बात है? बूढ़ा अभी सोया पड़ा है, इसलिए घर में छाया का ध्यान रखने वाला कोई नहीं। बकवास मत करो। छाया को कुछ नहीं होता। तुम उसके कमरे को बाहर से ताला लगा दो। अच्छा। सतीश मरे स्वर में बोला और बाहर की ओर बढ़ा। और सुनो। वीरू बोला, पॉन्ट। वह ठिठका और घूमा वर्टिकल बार। माया के पहनने के लिए छाया के कुछ कपड़े लेकर आओ। सतीश ने सहमति में सिर हिलाया और वहां से निकल गया। मैंने दुनिया में बड़े बड़े हरामजादे देखे। बाके नफरत भरे स्वर में बोला, खुद मैं कोई कम हरामजादा नहीं, लेकिन इस जैसा कोई नहीं देखा। बताओ तो, अपनी सगी बहन के साथ ऐसा सलूक। इनकी बातों पर मत जाना, माया व्याकुल भाव से पराशर से बोली, इसी इकलौती वजह से मैंने तुमसे शादी नहीं की थी। मुझे मालूम है, पराशर बोला, लेकिन यह सारी बात तुम्हें मुझको बतानी तो चाहिए थी। मुझे डर लगता था। किस बात का? कि कहीं मैं तुम्हें खो न बैठूं। ओह, पराशर बोला। माया के स्वर में निष्ठा और अनुराग का ऐसा भाव था कि वह उससे प्रभावित हुए बिना न रह सका। वे पराशर की कार के पास पहुंचे। पराशर और माया कार में सवार हुए। वीरू उनके साथ अगली सीट पर बैठा। काली एम्बेसडर में बाके और सतीश सवार हो गए। बड़ा अजीब सा लग रहा है, वीरू बोला। क्या? पराशर ने इंजन स्टार्ट करते हुए पूछा। आस पड़ोस में कुछ ज्यादा ही सन्नाटा फैला हुआ है। आज अभी जाग तो नहीं हुई, फिर भी। दरअसल, पराशर उपहासपूर्ण स्वर में बोला, जिन पुलिस वालों की तलाश में तुम इमारत से बाहर निकले थे, वे कहीं छुप गए हैं, लेकिन उनकी आसपास कहीं मौजूदगी का एहसास तुम्हें विचलित कर रहा है।
तुमने पुलिस के बारे में झूठ क्यों बोला? तुम्हें विश्वास है कि मैंने झूठ बोला था? हाँ, मैंने खुद सारे इलाके का चक्कर लगाया था। मुझे कहीं कोई पुलिस वाला दिखाई नहीं दिया था। तो फिर पूछते क्यों हो? गाड़ी बढ़ाओ। अभी ठहरो, जरा इंजन गर्म हो ले। प्रोफेसर, कोई होशियारी दिखाने की कोशिश मत करना। मैं क्या होशियारी दिखा सकता हूं? और तुम भी, वह माया से बोला। माया ने उत्तर न दिया। पराशर ने गाड़ी आगे बढ़ाई। माया, वीरू एकाएक यूं बोला जैसे मस्का मार रहा हो, हमने तुम्हारे साथ जो बुरा व्यवहार किया उसके लिए हम शर्मिंदा हैं, लेकिन हम भी क्या करते, हमारी मजबूरी थी। वर्टिकल बार। माया खामोश रही। अपना वादा याद है न तुम्हें? पराशर बोला। कौन सा वादा? वीरू बोला। तुम क्या निभाओगे अपना वादा? तुम्हें तो याद भी नहीं कि तुमने हमसे क्या वादा किया था। अच्छा वह नहीं नहीं, हम वादे से फिरने वाले नहीं। हीरे हाथ में आते ही हम तुम दोनों को छोड़ देंगे। ये हमें कभी नहीं छोड़ेंगे, माया रुआंसे स्वर में बोली। दस महीने से ये लोग हीरों की खातिर मेरे पीछे पड़े हुए हैं। हीरों की खातिर ही इन लोगों ने विक्रम सिंह और सुंदरलाल का खून किया था। ये लोग मुझे कैसे जिंदा छोड़ सकते हैं? सिर्फ मैं ही तो इनकी पोल खोल सकती हूँ। सिर्फ मैं ही तो इनकी करतूतों का एक चश्मदीद गवाह हूँ। विक्रम सिंह का खून इन लोगों ने किया था। पराशर बोला। हाँ, लेकिन ये तो कहते हैं कि वो खून तुमने किया था। नहीं, मैंने विक्रम सिंह का खून नहीं किया, लेकिन बदकिस्मती से मैं अपनी बात को साबित नहीं कर सकती। तुम भागी क्यों? अपनी जान बचाने के लिए। हीरे तुम अपने साथ क्यों नहीं ले आई? वह भी अपनी जान बचाने के लिए। मैं जानती थी कि माल काबू में आ जाने से पहले लोग मुझे जान से नहीं मार सकते थे। बेवकूफ खूब बनाया तुमने हमें, वीरू बोला। हम तो सोच भी नहीं सकते थे कि शिमले में आकर तुम एक संभ्रांत गृहिणी बन चुकी होगी। लालच में पड़कर अगर मैं तुम्हारे भाई ने हमारी मदद न की होती तो हम तो खाली हाथ लौट रहे थे। तुम लोग शिमले क्यों आए? पराशर ने पूछा।
क्योंकि माया का घर यहाँ था। इसके घर लौटने की तो हमें पूरी उम्मीद थी, लेकिन यह हमने नहीं सोचा था कि यह एक गृहिणी का रूप धारण किए बैठी होगी। हमने सतीश से पूछताछ की तो पहले तो उसने कह दिया कि वह माया के बारे में कुछ नहीं जानता था, लेकिन बाद में जब हमने उसे नोटों की झलक दिखाई और माल में हिस्सा देने का वादा किया, हरामजादा अपनी बहन से दगाबाजी करने को तैयार हो गया। माया पराशर माया से बोला, सतीश तुम्हें ब्लैकमेल कर रहा था। माया ने सहमति में सिर हिलाया। यह कहकर कि अगर तुम उसे पैसा नहीं दोगी तो वह मेरे सामने तुम्हारी असलियत बयान कर देगा। माया ने फिर सहमति में सिर हिलाया। हर हफ्ते वह तुमसे पैसे लेने ही आया करता था। हाँ, कभी कभी हफ्ते में दो बार भी। तुम्हें मुझे बताना चाहिए था। वह रोने लगी। तुम्हारे पास उसको देने के लिए पैसे कहाँ से आते थे? माया ने उत्तर नहीं दिया। तुम जो भी चीज खरीदती थी उसकी कीमत ज्यादा बताती थी और इस प्रकार पैसे बचाकर सतीश को देती थी। तुम्हें कैसे मालूम? वह हैरानी से बोली। अपना जो गाउन तुम तीन सौ रुपए का बता रही थी, वह मैंने एक दुकान के शो केस में टंगा देखा था। उस पर डेढ़ सौ रुपए कीमत लिखी हुई थी। ओह! म पर पहुंचे। पिछवाड़े में चलो, वीरू ने आदेश दिया। पराशर ने सहमति में सिर हिलाया। उसने गाड़ी को अपने मकान के पिछवाड़े में ले जाकर खड़ा किया। तभी काली एम्बेसडर भी वहां पहुंच गई। बांके कार से बाहर निकला। सामने का चक्कर लगाकर आओ, वीरू बोला, देखकर आओ कि सब ठीक ठाक है ना? बांके वहां से चला गया। पांच मिनट बाद वह वापस लौटा। सब ठीक है, वह बोला, सड़क उजाड़ पड़ी है। बहुत खूब, वीरू बोला, चलो। वे बाहर निकले। पिछवाड़े के रास्ते से वे इमारत में दाखिल हुए। दबे पांव वे तहखाने में उतर गए। पराशर ने बत्ती जलानी चाहिए, लेकिन वीरू ने उसे रोक दिया। उसने अपनी जेब से एक छोटी सी टार्च निकाली और उसकी रोशनी फर्श पर डालता हुआ माया से बोला, जगह दिखाओ। माया उसके साथ विशाल भट्टी के पृष्ठभाग में पहुंची। उसने फर्श पर एक स्थान पर संकेत किया। ने ईंटों के नीचे। वीरू ने पूछा। हाँ, माया बोली।
अगर माल यहाँ से न निकला तो जानती हो न कि तुम्हारा क्या हाल होगा। जानती हूँ। सतीश, यहाँ से ईंट उखाड़ो। मैं, वह हड़बड़कर बोला। सतीश ने कोने में पड़ी एक कुदाल उठा ली और फौरन ईंट उखाड़ने में जुट गया। धीरे वीरू बोला, आवाज कम करो। सतीश ने सहमति में सिर हिलाया। वीरू उसे रोशनी दिखा रहा था और माया और पराशर को रिवाल्वर से कवर किए खड़ा था। फर्श से ईंटें हटाने के बाद नीचे से कच्ची जमीन निकल आई। कहाँ है भाई? वीरू उतावले स्वर में बोला। और खोदो, माया बोली। सतीश मिट्टी खोदने लगा। फिर एक टन की आवाज हुई। सतीश ने कुदाल रख दी और मिट्टी में से एक छोटा सा गोल डिब्बा उठाया, वर्टिकल बार। वीरू ने झपटकर डिब्बा उसके हाथ से ले लिया। उसने टार्च बाके को थमा दी और बड़े उतावले भाव से उसने डिब्बे का गोल ढक्कन डिब्बे से अगल किया। उसने भीतर हाथ डालकर उसमें से एक शनील की थैली निकाली। उसने कांपते हाथों से थैली की डोरी खींचकर उसे खोला और थैली को अपनी एक हथेली पर उल्टा। बाके ने टार्च की रोशनी उसकी हथेली पर डाली। तुरंत सारे तहखाने में जगमग जगमग हो गई। वीरू ने हीरे वापस थैली में डाले और थैली को अपने कोट की भीतरी जेब में रख लिया। मेरा हिस्सा? सतीश उतावले स्वर में बोला। मिल जाएगा, वीरू ने लापरवाही से उत्तर दिया। अभी दो। वीरू ने बाके की तरफ देखा। हीरों में हिस्सा लेकर हमें भी मरवाओगे क्या? बाके झिड़क कर बोला, तुम क्या हीरे बेच सकते हो? बेचने जाओगी तो फौरन पकड़े जाओगे। तो फिर मुझे मेरा हिस्सा कैसे मिलेगा? हम हीरे बेचकर पैसे बटोर लें, फिर हम तुम्हें नोटों में तुम्हारा हिस्सा देंगे। चेल, बहुत जल्दी। अब चलो, सतीश आगे बढ़ा। तुम भी चलो, वीरू बोला। हमारे साथ। लेकिन तुमने वादा किया था कि तुम हीरे मिलते ही हमें छोड़ दोगे। किया था। फिर? यानी कि तुम वादे से फिर रहे हो? बहस मत करो। तब तक शायद सतीश की भी समझ में आ गया था कि वे लोग धोखा करना चाहते थे। वह बोला तो उसकी आवाज बड़ी दयनीय थी, माया, मुझे नहीं मालूम था कि ये लोग इतने कमीने और धोखेबाज हैं।
बकवास बंद करो, वीरू गुर्राया, और चुपचाप आगे बढ़ो। माया, तुम भी सुन लो। अगर तुमने कोई शरारत करने की कोशिश की तो मैं तुम्हारे यार को गोली मार दूंगा। नहीं, यह मेरा पति है। माया बोली। पति ही सही। यह बताओ कि मेरी बात पल्ले पड़ी या मैं कुछ नहीं करूंगी। मैं कर ही क्या सकती हूं? शाबाश। सब लोग तहखाने से बाहर निकले। वे पिछवाड़े की ओर बढ़े। इस बार हम एम्बेसडर में सवार होंगे, वीरू बोला। प्रोफेसर साहब की कार हम यहीं छोड़ जाएंगे। इससे पुलिस भी गुमराह होगी कि शायद यह यहां अपने फ्लैट पर आया था। ठीक है, बाके बोला। वे इमारत से निकलकर पिछली गली में पहुंचे और पराशर की फिएट के पीछे खड़ी एम्बेसडर की ओर बढ़े। बाहर भोर का उजाला किसी भी क्षण फूट पड़ने के आसार दिखाई दे रहा थे। एकाएक सारी गली एक तेज रोशनी से नहा गई। कोई कार आ रही है, वीरू धीरे से बोला। यह कार की रोशनी नहीं मालूम होती, बाके घबराकर बोला। तभी वैसी कई रोशनियां जल उठी और गली जैसे दिन के उजाले से जगमगा गई। फिर कहीं से इंस्पेक्टर हीरालाल की आवाज आई, अपनी खैरियत चाहते हो तो हथियार फेंक दो और अपने अपने हाथ अपने सिरों से ऊपर उठा लो। पुलिस, बाके आतंकित स्वर में बोला। सतीश जोर जोर से रोने लगा। वह हिचकियां लेता हुआ बोला, यह झूठ नहीं बोल रहा था। यह सचमुच ही पुलिस साथ लेकर आया था। जीजाजी मुझे बचा लो। चुप रहो, पराशर उसे घुड़क कर बोला। आप सब लोगों पर राइफलें तनी हुई हैं। इंस्पेक्टर हीरालाल की आवाज गली में फिर गूंज गई, मैं तीन तक गिनूंगा। उतने में आप लोगों को अक्ल आ जानी चाहिए। एक। मर गए, वीरू बोला, इस प्रोफेसर के बच्चे ने तो हमें सचमुच छका दिया। मैंने कुछ नहीं किया, पराशर बोला। दो। वीरू और बाके ने अपनी रिवाल्वरें सड़क पर फेंक दीं। एकाएक सतीश ने झुककर एक रिवाल्वर उठा ली और वापस पराशर के मकान के पिछले दरवाजे की तरफ भागा। रुक जाओ, कोई गरज कर बोला। लेकिन सतीश न रुका। एक फायर हुआ।
सतीश के मुंह से एक हृदयविदारक चीख निकली। एक क्षण के लिए यूं लगा जैसे उसका शरीर पिछवाड़े की सीढ़ियों के ऊपर हवा में कहीं स्थिर हो गया था, फिर वह धड़ाम से गली में जाकर गिरा। कोई और साहब जो गोली खाने के शौकीन हो। हीरालाल की आवाज गूंजी। कुछ नहीं बोला। प्रोफेसर साहब, तुम ठीक हो? उत्तर देने से पहले पराशर ने माया की बगल में हाथ डालकर उसे अपनी ओर खींचकर अपने साथ लगा लिया। हम, वह बोला, ठीक हैं। उस हम की बड़ी अहमियत थी। उसका मतलब था कि पराशर जिंदगी के आखिरी अंजाम तक बीवी के साथ था और उस वक्त इस बात को माया से बेहतर कोई नहीं समझ सकता था। ऑडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। कई दिनों से लगातार फैली धुंध, कोहरे और बर्फबारी के बाद उस रोज धूप निकली थी। पुलिस स्टेशन के जिस कमरे में वे मौजूद थे, उसकी शीशे की खिड़कियों में से धूप भीतर आ रही थी। कमरे में एक और एक बेंच पर वीरू और बाके बैठे थे। उन दोनों को शिनाख्त दिल्ली से आया एक सब इंस्पेक्टर कुख्यात बदमाश वीरेंद्र सिंह और बांके बिहारी के रूप में कर चुका था। उस वक्त दोनों के हाथों में हथकड़ियां थी। दिल्ली से आए सब इंस्पेक्टर का नाम त्यागी था और वह उसी समय शिमला पहुंचा था। माया की शिनाख्त विक्रम सिंह की संगिनी के रूप में हो चुकने के बाद ही इंस्पेक्टर हीरालाल ने दिल्ली पुलिस को खबर भिजवा दी थी और उसी सिलसिले में वह सब इंस्पेक्टर वहां पहुंचा था। उस वक्त वह इंस्पेक्टर हीरालाल की बगल में बैठा था। उसी आकर बताया था कि सोनिया कपूर उर्फ माया सिपाही मलानी की रखैल नहीं, उसकी विधिवत ब्याहता बीवी थी और दिल्ली की ज्वेल रॉबरी से उसका कोई रिश्ता नहीं था। दिल्ली पुलिस को उसकी तलाश इसलिए थी क्योंकि वह विक्रम सिंह की मौत के फौरन बाद से ही दिल्ली से गायब हो गई थी और उनके ख्याल से वह विक्रम सिंह की मौत और उसके द्वारा डाली गई हीरों को डकैती के बारे में बहुत कुछ जानती हो सकती थी। पराशर और माया हीरालाल के सामने दो कुर्सियों पर अगल-बगल बैठे थे। पुलिस ने उन्हें वहां लाने से पहले माया की ऊपर फ्लैट में जाकर अपने कपड़े पहन आने की इजाजत दे दी थी। उस वक्त पराशर के ओवरकोट के स्थान पर वह अपना फर का कोट पहने थी और पराशर का ओवरकोट वापस उसके शरीर पर पहुंच चुका था।
कमरे के एक दूसरे के कोने में एक लेडी हवलदार के साथ छाया बैठी थी। इतने आदमियों को एक साथ वहां देखकर वह बड़ी उत्तेजित हो उठी थी और बार बार अपने जिस्म से कपड़े हटाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन लेडी हवलदार बड़ी मजबूती से उसके दोनों हाथ थामे हुई थी और वह बार बार छाया को एक ही बात समझा रही थी, बेटी, यह बुरी बात होती है। अच्छी लड़कियां ऐसी हरकतें नहीं करती। लेकिन छाया की सूरत से ऐसा नहीं लग रहा था जैसे उसकी बात उसकी समझ में आ रही हो। वह बहुत आनंदित होती हुई अपने गले से वही अश्लील सी घबराहट निकाल रही थी जो पराशर पहले भी सुन चुका था। कमरे में एक आदमी और था जिसे पुलिस ने विशेष रूप से वहां तलब किया था। वह था वकील दीनदयाल शास्त्री। वह एक लगभग पचास साल का बड़ा धीर गंभीर व्यक्ति था और बड़ी हमदर्दी भरी निगाहों से माया के बुरी तरह सूजे और नोचे सोटे हुए चेहरे को देख रहा था। आपका नाम दीनदयाल शास्त्री है, इंस्पेक्टर हीरालाल वकील से संबोधित हुआ, आप वकील हैं। क्लार्क होटल के पास बीमा कंपनी की बिल्डिंग में आपका दफ्तर है। जी हाँ, वकील बोला। आप माया को जानते हैं? जानता हूं। तीन महीने पहले तक यह मेरे दफ्तर में रिसेप्शनिस्ट के तौर पर काम करती थी। फिर इसने शादी कर ली थी और नौकरी छोड़ दी थी। मुझे बहुत अफसोस हुआ था। इसके शादी कर लेने से? जी नहीं, इसके नौकरी छोड़ देने से। इस जैसी नेकनियत और ईमानदार रिसेप्शनिस्ट न मुझे पहले कभी मिली थी और लगता है न आगे कभी मिलेगी। क्या यह सच है कि आपके यहाँ नौकरी के दौरान एक बार इसने आपसे पूछा था कि चोरी का माल वापस लौटाने का बेहतरीन तरीका क्या हो सकता था? सच है। आपने क्या जवाब दिया था? मैंने कहा था कि बेहतरीन तरीका यही था कि जिसके अधिकार में चोरी का माल था वह पुलिस के पास जाए, माल उन्हें सौंपे और सच सच उन्हें बता दे कि वह चोरी का माल उसके अधिकार में कैसे आया, बिना किसी संभावित सजा से डरे। जी हाँ। उस वक्त क्या आपको यह अंदाजा हुआ था कि वह सवाल माया ने अपने लिए ही पूछा था, यानी कि चोरी का माल इसी के अधिकार में था? नहीं। लेकिन अब आप जानते हैं कि उस वक्त भी माया के अधिकार में दस लाख रुपए के हीरों की सूरत में चोरी का माल था। जी हाँ, अब जानता हूं। फिर भी आप कहते हैं कि यह बड़ी नेकनियत और ईमानदार लड़की थी।
सरासर कहता हूँ, ऊंच नीच किसकी जिंदगी में नहीं होती। यह तो दुनिया है। यहाँ हर किसी की जिंदगी में कभी न कभी कोई न कोई ऐसी विकट स्थिति जरूर आती है जब उसके लिए अपना कर्तव्य निर्धारित करना कठिन ही नहीं, असंभव हो जाता है। यह आप भी मानते हैं कि माया वह चोरी का माल अपने पास नहीं रखना चाहती थी। वह उस चोरी के माल को अपने जाती इस्तेमाल में नहीं लाना चाहती थी। अगर उसकी ऐसी कोई नीयत होती तो दस लाख का माल गिरह में रहते हुए यह रिसेप्शनिस्ट की नौकरी न करती। इंस्पेक्टर साहब, यह चोरी का माल लौटाना चाहती थी, लेकिन साथ ही डरती भी थी कि आप विक्रम सिंह और सुंदरलाल के कत्ल का इल्जाम कहीं इसी पर न थोप दें। वर्टिकल बार। हीरालाल बोला। और फिर ये दोनों बदमाश, शास्त्री ने बेंच पर बैठे वीरू और बांके की ओर संकेत किया, इसके खून के प्यासे थे। उन हीरों की खातिर आप देख ही रहे हैं कि इन कमीनों इस बेचारी की कितनी दुर्गति की है। अगर चोरी के माल से कोई जाती फायदा उठाने की नीयत माया की होती तो अपनी यह दुर्गति करवाने की जगह यह नौबत आने से बहुत पहले यह इन बदमाशों से कोई सुलह कर सकती थी, चोरी के माल का इन लोगों के साथ कोई बंटवारा कर सकती थी। लेकिन इसने ऐसा नहीं किया। इसलिए नहीं किया क्योंकि यह कोई जरायम पेशा लड़की नहीं जैसा कि इसे समझा जा रहा है। यह गलत किस्म के लोगों की सोहबत में जरूर थी, लेकिन खुद गलत नहीं थी। यह उतनी ही शरीफ और ईमानदार शहरी है जितना आप या हम में से कोई भी हैं। यह प्लीज, हीरालाल हाथ उठाकर उस टोकता हुआ बोला, यह अदालत नहीं। सॉरी, शास्त्री बोला। क्या यह सच है कि कल रात आपने अपने घर के सामने बांके और वीरू को प्रोफेसर पराशर पर हमला करते और इन्हें बुरी तरह मारते पीटते देखा था? मैंने दो, दो बदमाशों को एक आदमी को मारते पीटते जरूर देखा था, लेकिन उस वक्त मैं किसी की सूरत नहीं पहचान पाया था। अपने मकान के आगे एक कार रुकने की आवाज़ सुनकर मैं उत्सुकतावश खिड़की पर आ खड़ा हुआ था, यह देखने के लिए कि इतनी रात गए क्या कोई मुझसे मिलने आया था। मैंने एक आदमी की फिएट से निकलते देखा था। फिर दो आदमी वहां पहले से खड़ी एम्बेसडर से निकले थे और फिर वे पहले आदमी को मारने पीटने लगे थे।
इस बारे में मैंने फौरन पुलिस स्टेशन फोन भी किया था। आपकी फोन कॉल का रिकॉर्ड हमारे पास है। इसीलिए इस वक्त आपको यहाँ बुलाया गया है, लेकिन खेद है कि आप इन दोनों बदमाशों की शिनाख्त नहीं कर सकते। वर्टिकल बार। शास्त्री खामोश रहा। सहयोग के लिए धन्यवाद। अब आप तशरीफ ले जा सकते हैं। शास्त्री उठ खड़ा हुआ। इंस्पेक्टर साहब, पराशर व्यग्र स्वर में बोला, क्या मैं एक मिनट इनसे बात कर सकता हूँ? हीरालाल ने सहमति में सिर हिलाया। वकील साहब, पराशर शास्त्री से बोला, कल रात मैं आप ही के पास आ रहा था, जब इन बदमाशों ने मुझ पर हमला कर दिया था। कल मैं अपने बचाव के लिए आपको वकील करना चाहता था, लेकिन आज मैं वही दरख्वास्त अपनी बीवी के लिए आपसे करना चाहता हूँ। क्या आप मेरी बीवी का केस ले सकते हैं? होगी। क्यों नहीं? माया का वकील बनकर मुझे बहुत खुशी। शुक्रिया। और अब वह वापस कुर्सी पर बैठ गया, अपने क्लांट के हितों की रक्षा करने के लिए मुझे यहाँ इसके साथ मौजूद रहना पड़ेगा। पराशर ने झिझकते हुए हीरालाल की तरफ देखा। उसे उम्मीद थी कि वह कोई ऐतराज करेगा, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। वह बाके और वीरू की तरफ घूमा, अब तुम लोगों का क्या इरादा है? तुम लोग अपना अपराध कबूल करते हो? कौन सा अपराध? वीरू बड़ी दिलेरी से बोला, हमने क्या किया है? सुनो, तुमने क्या किया है? हीरालाल बड़े धैर्यपूर्ण स्वर में बोला, तुमने दो बार पराशर पर कातिलाना हमला किया। तुमने उसकी बीवी का अगुवा किया, उसकी मर्जी के खिलाफ उसे पकड़कर रखा, उसके साथ बलात्कार करने की कोशिश की और उस पर कातिलाना हमला किया। और फिर माया कहती है कि तुम लोगों ने विक्रम सिंह और सुंदरलाल का भी कत्ल किया है। इसके कहने से क्या होता है? इसका कहा क्या खुदा का हुक्म है? और फिर अभी तुम मंगतराम को भूल रहे हो, जिसका कत्ल करके तुमने लाश को पराशर की इमारत के तहखाने में पड़े एक ड्रम में डाल दिया था। मंगतराम का कत्ल सतीश ने किया था। यह तुम इसलिए कह रहे हो क्योंकि तुम जानते हो कि सतीश मर चुका है। यह सच है। मंगतराम के कत्ल के वक्त तुम सतीश के साथ तहखाने में मौजूद थे। हाँ।
फिर कानूनी तौर पर उस कत्ल में तुम भी बराबर के हिस्सेदार हो। हरामजादो। एकाएक हीरालाल कहर भरे स्वर में बोला, तुम बच नहीं सकते। वीरू सहकर चुप हो गया। तुम? हीरालाल माया की तरफ घूमा, वीरू और बाके को दिल्ली से ही जानती हो? हाँ। माया धीरे से बोली। मुंह और सूज आया होने की वजह से उसे बोलने में बड़ी कठिनाई हो रही थी। ये विक्रम सिंह के दोस्त थे और दिल्ली में हमारे घर अक्सर आते जाते थे। दिल्ली की ज्वेल रॉबरी में ये भी शामिल थे। नहीं, लेकिन इन्हें विक्रम सिंह की नीयत की खबर थी। ये दोनों उसके कामयाब हो जाने के बाद उसे ही लूटना चाहते थे। यानी कि जोखिम का काम ये विक्रम सिंह और सुंदरलाल को कर लेने देना चाहते थे। सब इंस्पेक्टर त्यागी बोला। हाँ, आगे बढ़ो। हीरालाल बोला। डकैती के बाद विक्रम सिंह और सुंदरलाल घर आए। माया बोली, उसके पीछे पीछे ही ये दोनों हमारे घर वर्टिकल बार पहुंच गए। चारों में बातचीत होने लगी। मैं दूसरे कमरे में थी। फिर बातचीत तकरार में बदल गई। फिर दूसरे कमरे से गोलियां चलने की आवाज आने लगी। फिर मुझे विक्रम सिंह की चीख सुनाई दी। मैं समझ गई कि मामला खून खराबे तक पहुंच गया था और खुद मेरी जान को भी खतरा था। हीरों की पोटली मेरे वाले कमरे में पड़ी थी। मैंने उसे उठाया और भाग खड़ी हुई। तुम हीरे लेकर क्यों भागी? क्योंकि उन हीरों की वजह से ही विक्रम सिंह की जान गई थी। विक्रम सिंह कैसा भी आदमी था, आखिर वह, उसने एक शर्मिंदगी भरी निगाह पराशर पर डाली, मेरा पति था। मैं नहीं चाहती थी कि वे हीरे उसके हत्यारे के हाथ लगें। फिर फिर दिल्ली से भागकर मैं शिमले आ गई। यहां क्यों? कहीं तो मैंने जाना ही था। संकट की घड़ी में मुझे किसी जानी पहचानी जगह पर ही जाना सूझा था और फिर मुझे मालूम था कि इन दोनों को यह नहीं पता था कि असल में मैं शिमले की रहने वाली थी, लेकिन ये बात इनसे छुपी नहीं रही। मालूम हो ही गई इन्हें। यहाँ तुम्हें वकील साहब के यहाँ नौकरी कैसे मिल गई? तकदीर से। इनकी पहली रिसेप्शनिस्ट मेरी सहेली निकल आई। वह नौकरी छोड़कर जा रही थी। वह अपनी जगह मुझे रखवा गई। फिर?
फिर एक पार्टी में संयोगवश मेरी इनसे, उसने पराशर की ओर संकेत किया, मुलाकात हो गई वर्टिकल बार मुलाकात मोहब्बत में बदल गई। फिर इनकी जिद पर डरते डरते मैंने शादी कर ली। इनसे शादी के बाद मैंने समझा कि मेरे सारे पाप कट गए थे, मेरे सुख के दिन आ गए थे। मैं भी नेक शहरी कहलाने की हकदार बन गई थी, लेकिन वह सिलसिला ज़्यादा देर न टिका। मेरे सुख को ग्रहण लग गया। एकाएक वह फफक कर रो पड़ी। पराशर सांत्वनापूर्ण ढंग से उसकी पीठ थपथपाने लगा। लेकिन तुम दो बार गिरफ़्तार भी तो हो चुकी हो। दोनों बार मुझे फंसाया गया था। दिल्ली में हमारे एक दूर के रिश्तेदार रहते हैं, जिनसे पनाह हासिल होने की उम्मीद मैं मैं शिमले से भागकर वहाँ गई थी। उन्होंने करोलबाग के एक कपड़े के शोरूम में मेरी नौकरी लगवा दी थी। शोरूम का मालिक पहले ही दिन से मुझे पर घात लगाने लगा था। मुझे काबू में आती न पाकर उसने मुझे फंसाने के लिए दूसरा तरीका अपनाया। उसने खुद मुझे एक जाली चेक देकर बैंक भेजा और खुद ही मेरी रिपोर्ट भी कर दी। मुझे पुलिस ने पकड़ लिया। उसका ख्याल था कि मैं गिरफ्तारी से घबराकर उसी से कहूँगी कि वह मुझे किसी तरह बचाए और बदले में वह यह शर्त लगाएगा कि मैं उसे अपने साथ मनमानी करने दूँ, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। मेरे खिलाफ कुछ साबित न हो सका, इसलिए मुझे छोड़ दिया गया। और दूसरी बार दूसरी बार भी इसी से मिलती जुलती कहानी हुई थी। दूसरी बार मुझे एक डिपार्टमेंट स्टोर में नौकरी मिली थी। वहाँ का मैनेजर मुझे कोई लावारिस चीज़ समझकर अपने काबू में करने की कोशिश करने लगा था, लेकिन जब कामयाब न हो सका तो खिसियाकर उसने मुझ पर चोरी का इल्ज़ाम लगा दिया। मेरी तकदीर अच्छी थी जो मैं दूसरी बार छूट गई। लेकिन जब बुनियादी तौर पर तुम इतने ऊँचे नैतिक स्तर की लड़की थी तो तुम विक्रम सिंह जैसे गैंगस्टर के पल्ले कैसे पड़ गई? मुझे नहीं मालूम था कि वह कोई जरायम पेशा आदमी था। दिल्ली में वह मेरे घर के पड़ोस में रहता था और मुझे बड़ा भला आदमी लगा था। इत्तफाक से मेरा उससे परिचय हो गया था। पूछने पर उसने अपने आप को ट्रेवलिंग सेल्समैन बताया था। दिल्ली में उन दिनों मेरी हालत ऐसी थी कि हर कोई मुझे जलेबी समझकर मुँह में रख लेना चाहता था। ऐसे मुझे किसी ऐसे मर्द के सहारे की ज़रूरत थी जो मेरा अपना हो। इसीलिए मैंने विक्रम सिंह से शादी कर ली। मुझे तो शादी के कई महीनों बाद तक पता नहीं लगा था कि विक्रम सिंह का असली धंधा क्या था। शादी के फौरन बाद उसने मकान बदल लिया था और नई जगह उसे कोई जानता नहीं था। मुझे कैसे मालूम होता कि असल में वह क्या था? वह चोरी चकारी के चक्कर में घर से कई कई दिन गायब रहता था और मैं समझती थी कि वह टूर पर गया हुआ था। फिर तुम्हें उसकी असलियत मालूम कैसे हुई? कभी तो मालूम होनी थी। वह उदास स्वर में बोली हो गई। एक बार तहकीकात के लिए घर में पुलिस आ गई तो मुझे मालूम हुआ कि असल में मेरे पतिदेव क्या चीज़ थे, लेकिन तब क्या हो सकता था। मैं उसकी ब्याहता बीवी थी और उसके स्वर में व्यंग्य का पुट आ गया। भारतीय नारी थी। अपने पति परमेश्वर को कैसे छोड़ सकती थी मैं? तुम घर से भागी क्यों थी? क्योंकि घर नाम की संस्था से जो सुरक्षा इंसान को सहज ही हासिल होती है, दुर्भाग्य से मुझे वह भी न हासिल हो सकी। घर में एक सतीश नाम का राक्षस बैठा था, जिसकी हवस का शिकार मेरी यह पागल बहन उसने छाया की तरफ इशारा किया, पहले ही हो चुकी थी। यह बेचारी क्या जानती थी कि इसके साथ कितना बड़ा जुल्म हो रहा था। बाद में जब मुझे असलियत मालूम हुई तो मैंने जिद की कि छाया को पागलखाने में भर्ती करा दिया जाए, लेकिन सतीश ने ऐसा न होने दिया। मेरा शराबी बाप घर में न होने के बराबर था। घर में और कोई था नहीं, इसलिए सतीश को अपनी मनमानी से कोई रोक नहीं सकता था। मैं खून का घूंट पीकर रह जाती थी, लेकिन जब सतीश को मालूम हुआ कि असलियत तो मैं जान ही गई थी तो उसके हौसले और बुलंद हो गए। एक दिन उसने मेरे साथ छाया जैसा व्यवहार करने की कोशिश की। मैंने बेलन मारकर उसका सर फोड़ दिया। अगले ही दिन मैं घर से निकल गई। शिमले वापस आकर तुम अपने घर चली गई थीं। न सवाल ही नहीं पैदा होता था। उस घर में अगर मैं रह सकती होती तो मैं घर से भागती ही क्यों? फिर सतीश से तुम्हारी दोबारा मुलाकात कब हुई? शादी के बाद। एक मंगलवार को मैं जाखू गई थी। मेरी बदकिस्मती की उस रोज वहां सतीश भी मौजूद था। उसने मुझे देख लिया और मेरा पीछा करता हुआ माल तक पहुंच गया। लेकिन शिमले जैसे शहर में कभी तो तुम्हारा उससे टकराव होना ही था। वैसा टकराव न हो, इस बारे में मैं बड़ी सावधानी बरतती थी। मैं कहीं आती जाती नहीं थी। कभी कभार जिन लोगों के बीच मैं जाती थी वहां सतीश जैसे लड़के का आगमन नहीं हो सकता था, लेकिन फिर भी आपकी बात ठीक है।
कभी तो टकराव होना ही था, लेकिन मुझे उम्मीद थी कि ऐसा होने पर वह मेरे मौजूदा रुतबे को देखकर मेरे पास भी फटकने की हिम्मत नहीं करेगा, लेकिन उसके तो पर निकल रहे थे। वह तो बड़ा दादा बनने के ख्वाब देख रहा था। मेरा मौजूदा रुतबा देखकर उसने रौब तो खाया, लेकिन गलत किस्म का। वह मुझे यह धमकी देकर ब्लैकमेल करने लगा कि वह मेरे पति को बता देगा कि मैं कितने नीच खानदान से ताल्लुक रखती थी। मैं यह हरगिज नहीं चाहती थी, इसलिए मजबूरी में मैं सतीश को रुपए देने लगी। यह सिलसिला कितना अरसा चला? तकरीबन दो महीने। आगे बढ़ो। सौ पचास रुपए जो मैं सतीश को हर हफ्ते दे पाती थी, उससे सतीश का कुछ बनता नहीं था, लेकिन वह यह भी जानता था कि मुझ पर ज्यादा दबाव डालने से उसे वे रुपए मिलने भी बंद हो सकते थे। लालच और अनिश्चय के उसी आलम में उसकी मुलाकात वीरू और बाके से हो गई। इन्होंने सतीश को ज्वेल रॉबरी की सारी कथा कह सुनाई और उसे लालच दिया कि अगर वह इन्हें मेरा पता बता देगा तो वे दस लाख के माल में से उसे भी हिस्सा देंगे। सतीश लालच में फंस गया। मेरे उस कमीने भाई ने इन्हें मेरा पत्ता बता दिया वर्टिकल बार। वह फिर रोने लगी। कमरे में सन्नाटा था। वहां उस वक्त केवल माया के हिचकियां लेने की आवाज गूंज रही थी। पराशर सांत्वनापूर्ण ढंग से उसकी पीठ थपथपाता रहा। अंत में माया चुप हुई। पूछा, फिर ये दोनों तुम्हारे फ्लैट पर आए? हीरालाल ने। नहीं, माया बोली, मेरे पति के घर लौटने से पहले इन्होंने मुझे फोन किया था और मुझसे हीरों की मांग की थी। मैंने फोन पटक दिया था, लेकिन मैं जानती थी कि मेरा खेल खत्म हो चुका था। ये दोनों राक्षस मेरे सुखी घर संसार को आग लगाए बिना नहीं मानने वाले थे। इंस्पेक्टर साहब, मेरी पिछली जिंदगी कैसी भी थी, लेकिन मैंने हर लिहाज से अपने आप को एक कॉलेज प्रोफेसर के काबिल बीवी बनाने की कोशिश की थी। पराशर साहब जैसे भले आदमी की मैंने अपनी जिंदगी में कल्पना तक नहीं की थी। मैं सपने में भी नहीं सोच सकती थी कि मेरे वजह से ऐसे देवता पुरुष का कोई अहित हो। उस फोन कॉल के बाद ही मैंने इनकी जिंदगी से निकल जाने का फैसला कर लिया था, लेकिन उसी शाम को घर आकर जब इन्होंने मुझे यह बताया कि कचहरी के कंपाउंड में दो बदमाशों ने इन पर हमला कर दिया था और मुझे दस हजार रुपये और एक संदेश भिजवाया था, तो मैं समझ गई कि मैंने जो कुछ करना था उसी रात करना था। वह।
वह इनके साथ मेरी स्वर्ग जैसी जिंदगी की आखिरी रात थी। उसके सूजे हुए गालों पर आंसुओं की गंगाजमुना फिर बह निकली। उस रात को अपने लिए यादगार बनाने के लिए मैं बहुत कुछ करना चाहती थी, लेकिन कुछ भी न कर पाई। इन बदमाशों की फोन कॉल की दहशत मुझ पर इस कदर तारी थी कि मैं ढंग का खाना तक न पका पाई। इंस्पेक्टर साहब, जाने से पहले मैं इन्हें जताकर जाना चाहती थी कि मैं इनसे बेपनाह मोहब्बत करती थी। इनसे अलहदगी के ख्याल से भी मेरा कलेजा चाक चाक हुआ जा रहा था, लेकिन मैं क्या करती? मैं मजबूर थी। मेरी वजह से इनका बाल भी बाका हो मुझे बर्दाश्त नहीं था। बोला, यह तुमने मुझे बताया होता। पराशर भर्राए स्वर में बताती तो तुम्हें मालूम हो जाता कि मैं कितनी गिरी हुई औरत थी। मैं चाहती थी कि मैं अपने पीछे अपनी कोई अच्छी याद छोड़कर जाऊं। मैं चाहती थी कि मेरे जाने के बाद कभी तुम मुझे याद करो तो किसी अच्छी बात के लिए याद करो, यह सोचकर न याद करो कि चलो बलाटली, एक जलील औरत से पीछा छूट गया। अपनी ओर से उस रात तुम्हारी निगाहों में अपनी कोई अच्छी इमेज बनाने की मैंने जी जान से कोशिश की थी, फिर भी तुमने मुझे बताया होता। मुझे पति माना था तो मुझ पर पति जैसा भरोसा भी किया होता। तुम इन बदमाशों से पार नहीं पा सकते थे। तुम शिकवा शिकायत बाद में। हीरालाल बीच में बोल पड़ा, अब यह बताओ कि उस रात को हुआ क्या था। इनके सो जाने के बाद मैं उठ खड़ी हुई थी। माया बोली, मैंने कपड़े पहने, अपना थोड़ा बहुत सामान समेटा, दस हजार रुपयों वाला लिफाफा अधिकार में किया और फ्लैट से बाहर निकल आई। उस वक्त मुझे यह नहीं सूझा था कि वास्तव में ये दोनों मुझसे ऐसे ही किसी एक्शन की उम्मीद कर रहे थे और मेरे इंतजार में घात लगाए बैठे थे। मैं सीढ़ियां उतरकर नीचे पहुंची तो इन्होंने मुझे पकड़ लिया और घसीटकर तहखाने में ले गए। ये समझ रहे थे कि हीरे उस वक्त मेरे पास थे, लेकिन हीरे असल में मैंने तहखाने में कर निकालने थे। इन्होंने मुझे इमारत से निकलने के बाद पकड़ा होता तो हीरे निश्चय ही इनके अधिकार में आ जाते। वर्टिकल बार। तुम्हारा भाई सतीश उस वक्त इन लोगों के साथ था। नहीं। आगे बढ़ो। मुझे तहखाने में ले जाकर इन्होंने मेरी भरपूर तलाशी ली। उस वक्त तुमने शोर क्यों नहीं मचाया?
मैं पहले ही कई बार कह चुकी हूँ कि मैं नहीं चाहती थी कि मेरे पति को मेरी असलियत मालूम होती और फिर इन्होंने मुझे धमकी दी थी कि अगर मैं चिल्लाई तो ये मेरे पति का कत्ल कर डालेंगे। फिर फिर जिस वक्त ये दोनों हीरों की खातिर मेरे साथ जोर ज़बरदस्ती कर रहे थे, उसी वक्त भट्टी में लकड़ियाँ डालने की नीयत से वहाँ मंगतराम पहुँच गया। वह शोर मचाने ही लगा था कि बांके ने उसे पकड़ लिया और वीरू ने डंडे मार मार कर उसकी खोपड़ी खोल दी। फिर उसे मर गया जाकर इन्होंने उसे एक ड्रम में डाल दिया। आगे हीरे मेरे पास न पाकर ये दोनों बहुत आगबूला हुए। हीरों का पता मुझसे जबरदस्ती कबुलवाने को लिए वह जगह सही नहीं थी और मेरी जिद तोड़ने के लिए इन्हें वक्त की भी जरूरत थी, इसलिए इन्होंने मुझे वहां से ले जाने का फैसला किया। तलाशी के दौरान इन्होंने मेरे सारे कपड़े उतरवा लिए थे। वीरू मेरा सामान और मेरे सारे कपड़े वापस हमारे फ्लैट में रखाया और वहां से मेरा नाइट गाउन और कंबल लपेट लेने दिया। फिर इन्होंने उंगली में मौजूद मेरी हीरे की अंगूठी उतरवा ली। इन्होंने वह अंगूठी, मेरी सैंडल का एक पाव और मेरे बालों का एक क्लिप भट्टी में झोंक दिया। फिर बाकी के हाथ कहीं वे दो तीन छोटी छोटी हड्डियां लग गईं। इन्होंने उन्हें भी धधकती भट्टी में डाल दिया और ये मुझे साथ लेकर वहां से निकल गए। यानी कि इन लोगों ने एक बड़ी नपीतुली योजना पर काम करके ऐसा इंतजाम किया था कि तफ्तीश करने पर हमें ऐसा लगे कि तुम्हारे पति ने तुम्हें भट्टी में झोंककर तुम्हारी हत्या कर दी थी। हाँ प्रोफेसर साहब, हीरालाल पराशर की तरफ घूमा, हमें खेद है कि उन हड्डियों के बारे हमसे गलत बयानी हो गई थी। बाद में हमारे विशेषज्ञों ने जब उनकी और बारीकी जांच की थी तो पाया था कि वे इंसानी हड्डियों के टुकड़े नहीं थे। शुक्र है, पराशर शुष्क स्वर में बोला। माल से हीरालाल फिर माया से संबोधित हुआ, वे तुम्हें सीधे लक्कड़ बाजार ले गए थे। हाँ, माया बोली। माया पराशर ने पूछा, मैं जब पहली बार उस इमारत में गया था तुम तब भी वहीं थीं? हाँ, उस वक्त ये दोनों बदमाश भी वहीं थे। तुम्हारे आगमन की मुझे खबर भी लग गई थी, लेकिन मैं कर क्या सकती थी? ये कहते थे कि अगर मैंने मुंह से आवाज भी निकाली तो ये तुम्हें शूट कर देंगे। फिर क्या हुआ? हीरालाल उतावले स्वर में बोला।
मुझसे हीरों की पता जानने के लिए इन लोगों ने मुझे मारना, पीटना और टार्चर करना आरंभ कर दिया। बीच बीच में इन्होंने मेरे साथ बलात्कार करने की कोशिश भी की, लेकिन मैंने इन्हें कामयाब नहीं होने दिया। इस बात से ताव खाकर इन्होंने मुझे और भी ज़्यादा मारा पीटा। अगर मैं इन्हें अपनी मनमानी कर लेने देती तो शायद ये मुझे इतना न मारते। वर्टिकल बार। तुमने खामखा इतनी मार क्यों खाई? पराशर बड़े दयनीय स्वर में बोला। वजह तुमसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता। माया धीरे से बोली। पराशर ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। वह यूँ बोली जैसे किसी शाश्वत सत्य का वर्णन कर रही हो। मेरी मोहब्बत की खातिर इतना जुल्म सहा तुमने? मैंने अपने आप को तुम्हारी मोहब्बत के काबिल साबित करके दिखाना था। कोई और बात हीरालाल बोला जो तुम हमें बताना चाहती हो? माया ने इनकार में सिर हिला दिया। इंस्पेक्टर साहब, पराशर ने पूछा, पुलिस माल पर कैसे पहुँच गई? हमने हर उस स्थान की निगरानी के लिए आदमी लगाए हुए थे, हीरालाल बोला, जहाँ हमारी निगाह में तुम्हारे प्रकट होने की संभावना थी। हमारे एक आदमी ने तुम्हें लक्कड़ बाजार पहुँचते देखा था। उसने फौरन हमें खबर की थी। जब मैं अपने आदमियों के साथ वहाँ पहुँचा था तो तुम लोग कारों में सवार होकर वहाँ से कूच की तैयारी कर रहे थे। हमने अनुभव किया कि तुम सब लोगों के बीच कोई तगड़ी खिचड़ी पक रही थी। इसलिए हमने चुपचाप तुम लोगों का पीछा करने का फैसला किया। फिर बाद में बड़े मुनासिब वक्त पर और बड़ी पक्की तैयारी के साथ तुम लोगों पर हाथ डाल दिया। ओह! प्रोफेसर साहब, एक बात मुझे बहुत हैरान कर रही है। कौन सी? तुम्हें कुफरी ले जाकर इन बदमाशों ने तुम्हारी हत्या जो कोशिश की थी, उसमें तुम बच कैसे गए? कार्बन मोनोक्साइड गैस ने तुम पर अपना घातक असर क्यों नहीं किया? मुझे क्या मालूम, पराशर बोला। सुनो, एकाएक हीरालाल यूँ बोला जैसे उसे कोई भूली बात याद आ गई हो, वकील साहब के घर जाने से पहले तुमने कॉफी तो नहीं पी थी? पी थी। दो कप। तो प्रोफेसर साहब, समझ लो कि उस कॉफी ने ही तुम्हारी जान बचाई है। कॉफी की कार्बन मोनोक्साइड के साथ कुछ ऐसी रासायनिक प्रक्रिया होती है, कॉफी उसका घातक असर कम कर देती है।
पराशर खामोश रहा। फिर हीरालाल का ध्यान छाया की तरफ आकर्षित हुआ। हीरालाल को अपनी तरफ देखता पाकर छाया के होंठों पर मशीन की तरह एक मादक मुस्कराहट प्रकट हुई। उसने अपनी कमीज का निचला किनारा पकड़कर उसे ऊपर उठाने की कोशिश की। लेडी हवलदार ने फौरन उसके हाथ पकड़ लिए और बोली, यह बुरी बात होती है बेटी, अच्छी लड़कियां ऐसी हरकतें नहीं करती। इस लड़की को पागलखाने में भर्ती कराया जाना निहायत जरूरी है। हीरालाल चिंतित भाव से गर्दन हिलाता हुआ बोला, मुझे मालूम है। माया बोली, यह काम तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन। वह खामोश हो गई। हीरालाल लेडी हवलदार से बोला, इसे यहां से ले जाओ। लेडी हवलदार ने सहमति में सिर हिलाया। उसने छाया की बाह पकड़कर उसे उठाया और उसे दरवाजे की तरफ ले चली। दरवाजा खोलने के लिए उसने केवल एक क्षण के लिए छाया का हाथ छोड़ा, लेकिन उस एक क्षण में ही छाया ने अपनी कमीज को गर्दन तक उठा दिया और यूं मुस्कराती हुई कमरे में मौजूद मर्दों के सामने अपने उन्नत उरोजों की नुमाइश करने लगी, जैसे अपनी निगाह में वह कोई इनाम हासिल होने के लायक काम कर रहा थी। माया ने आंखें बंद कर ली। लेडी हवलदार ने जल्दी से छाया की कमीज नीचे की और उसे वहां से बाहर ले गई। दरवाजा फिर बंद हो गया। माया धारे धीरे रो रही थी। दीनदयाल शास्त्री ने खंखार कर गला साफ किया और बोला, अब क्या मैं एकाध सवाल पूछ सकता हूँ? क्या पूछना चाहते हैं आप? हीरालाल बोला, क्या माया इस वक्त गिरफ्तार है? इस वक्त यह पुलिस की हिरासत में है, हीरालाल सावधानी से बोला। लेकिन इसने कोई अपराध तो किया नहीं। इसके पास से चोरी का माल बरामद हुआ है। इसके अलावा इस पर लगाने के लिए कोई और चार्ज है आपके पास? नहीं, हीरालाल हिचकिचाता हुआ बोला। और दिल्ली पुलिस के पास? शास्त्री सब इंस्पेक्टर त्यागी की तरफ घूमा। हमें ज्वेल रॉबरी के केस में एक मटेरियल विटनेस के तौर पर इसकी जरूरत है। त्यागी बोला, यह कोई चार्ज तो न हुआ। त्यागी खामोश रहा। साहबान, इस बेचारी पर जो जुल्म ढाए गए हैं उनको निगाह में रखते हुए क्या आप इसे हमदर्दी का हकदार नहीं मानते? क्या आप इसे रहम के काबिल नहीं समझते? आप कहना क्या चाहते हैं?
मैं सिर्फ यह पूछना चाहता हूं कि अगर मैं इसकी जमानत करवाने की कोशिश करूं तो आप उसमें कोई अड़चन डालने की कोशिश तो नहीं करेंगे? नहीं। Thank you. फिर शास्त्री पराशर की तरफ घूमा, अगर नकद जमानत की जरूरत पड़ी तो क्या उसका इंतजाम कर सकोगे? जरूर कर सकूंगा, पराशर बेहिचक बोला, लगभग बीस हजार रुपए मेरे पास बैंक में जमा हैं। इससे ज्यादा की जरूरत पड़ी तो मैं अपनी कार बेच दूंगा, अपना मकान बेच दूंगा, अपना फलों का बाग बेच दूंगा, अपने आप को बेच दूंगा। बरखुरदार, तुम्हारी बीवी इससे भी ज्यादा कुर्बानी के काबिल है, शास्त्री उठता हुआ बोला, लेकिन मुझे उम्मीद है कि इतना कुछ करने की नौबत नहीं आएगी। मैं जमानत का इंतजाम करने जा रहा हूं। मुझे लौटने में वक्त लग सकता है, इसलिए हौसला रखना। ऑडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। माया की जमानत का इंतजाम होते होते एक बज गया। फिर वकील दीनदयाल शास्त्री अपनी कार पर उन्हें माल तक छोड़ गया। अपने मकान में दाखिल होने से पहले पराशर ने महसूस किया कि अड़ोस पड़ोस के कई लोग अपने घरों की खिड़कियों, दरवाजों में से उन्हें देख रहे थे, लेकिन किसी ने उन्हें आवाज न दी, किसी ने उनका हालचाल न पूछा। माया को सहारा देकर धीरे धीरे चलता हुआ पराशर सीढ़ियों के पास पहुंचा। सुबह पुलिस के वहां से जाने से पहले सारे इलाके में यह बात फैल गई थी कि माया के साथ क्या बीती थी और उसका भाई पुलिस के हाथों गोली खाकर मारा गया था। तभी पहली मंजिल के फ्लैट का दरवाजा खुला और चौखट पर गोसाल्वेज प्रकट हुआ। लगता था वह ऑफिस से जल्दी वापस आ गया था या शायद उस रोज वह ऑफिस गया ही नहीं था। साल्वेज ने नाक चढ़ाकर माया की तरफ देखा। माया ने उससे निगाह न मिलाई। गोसाल्वेज का रवैया देखकर पराशर के जबड़े भिंच गए। वह खामोशी से माया के साथ सीढ़ियां चढ़ने लगा। मिस्टर पराशर, गोसाल्वेज ने आवाज लगाई। पराशर ठिठका घूमा। उसने प्रश्नसूचक निगाहों से गोसाल्वेज की तरफ देखा। भई वो भट्टी फिर बुझी पड़ी है, पराशर उसकी बात काटकर कठोर स्वर में बोला, मुझे मालूम है।
गोसालवेज हड़बड़ाया। शायद उसे पराशर से ऐसे जवाब की आशा नहीं थी। भई वह बोला, इतना किराया लेते हैं आप? अगर आपको किराया ज्यादा लगता है तो फ्लैट खाली कर दीजिए। भई वह आहत भाव से बोला, बात तो भट्टी की हो रही थी। भट्टी की बात भी इसी में शामिल है। हो सकता है आने वाले कई दिनों तक भट्टी इसी हालत में रहे। अगर आपको तकलीफ है तो या तो भट्टी खुद जला लीजिए और या फिर कोई और मकान तलाश कर लीजिए। मैं आपको आखिरी बार याद दिला रहा हूँ, सेंट्रल हीटिंग की सुविधा किराए में शामिल नहीं है। समझ गए? गोसालवेज के मुंह से बोल न फूटा। उसने धीरे से सहमति में सिर हिला दिया। पराशर माया के साथ सीढ़ियां चढ़ने लगा। तुम्हें उससे इस बुरी तरह से पेश नहीं आना चाहिए था। माया धीरे से बोली। उसके साथ मुझे इससे भी ज्यादा बुरी तरह से पेश आना चाहिए था, पराशर बोला। मेरे चुप रहने की वजह से इसके हौसले बढ़ते जा रहे हैं। वे फ्लैट में पहुंचे। माया दरवाजे पर ही ठिठक कर खड़ी हो गई। उसकी निगाह धीरे धीरे पैनी होती हुई फ्लैट में घूमने लगी। सोफे पर पहुंचकर उसकी निगाह ठिठकी। सोफा अभी भी उसी हालत था जिसमें वह रात उसे छोड़कर गई थी। माया की आंखें डबडबा आई। माया, पराशर तनिक तीखे स्वर में बोला, रोना नहीं। पराशर जानता था माया क्या सोच रही थी। उस रात याद वह अपने दिल से मिटने नहीं देना चाहती थी, इसीलिए उसने वीरू और बाके से इतनी मार खा ली थी, लेकिन अपने साथ उनकी मनमानी नहीं चलने दी थी। बर्तन अभी भी जूठे पड़े होंगे, एकाएक माया यूं बोली जैसे उसे कोई भूली बात याद आ गई हो। गोली मारो बर्तनों को, पराशर बोला। माया खामोश रही। मैं कॉफी बनाता हूं, पराशर बोला। मैं बनाती हूं, माया ने आग्रह किया। नहीं, तुम बेडरूम में जाकर लेट जाओ। तुम्हें आराम की सख्त जरूरत है। माया भारी कदमों से बेडरूम की ओर बढ़ी। पराशर किचन में आ गया। उसने हीटर जलाया और उस पर पानी की केतली चढ़ा दी। वह बेडरूम में पहुंचा। माया ने अपना एक सूटकेस पलंग पर रख लिया था और वह वार्डरोब में से अपने कपड़े निकालकर उसमें भर रही थी।
यह क्या कर रही हो? पराशर हैरानी से बोला। जाने की तैयारी, माया धीरे से बोली। कहाँ जाने की तैयारी? कहीं भी। तुम मुझे छोड़कर जा रही हो? अब जब तुम मेरी औकात जान गए हो तो मैं तुम्हारे साथ कैसे रह सकती हूँ? मैं तुम्हारे काबिल नहीं। यह सोचना तुम्हारा नहीं, मेरा काम है कि तुम मेरे काबिल हो या नहीं। लेकिन अगर तुम मुझे छोड़कर चली गई तो मैं समझूँगा कि तुम मुझे अपने काबिल नहीं समझती हो। हे भगवान, कैसी बातें करते हो? तो फिर बंद करो यह हरकत। तुम समझते नहीं हो। क्या नहीं समझता हूँ मैं? मुझे लेकर लोग बातें बनाएँगे। अभी तुमने देखा नहीं था कि गोसालवेज का मेरे प्रति कैसा रवैया था। ऐसी की तैसी गोसालवेज की, ऐसी की तैसी लोगों की। अभी तुम ऐसा कह सकते हो, लेकिन बाद में देखना तुमसे बर्दाश्त नहीं होगा। इन मामलों में लोगों की नीच प्रवृत्ति को मैं तुमसे ज्यादा समझती हूँ। कोई मुंह पर तो कुछ नहीं कहेगा, लेकिन पीठ पीछे सब बातें बनाएंगे। कोई जुबान नहीं, लेकिन निगाह के ऐसे भाले घोपेंगे कि कलेजा छलनी होकर रह जाएगा। अगर यह बात है तो मैं यह घर छोड़ दूंगा, पराशर दृढ़ स्वर में बोला, मैं यह शहर छोड़ दूंगा। तुम्हारी नौकरी का क्या होगा? नौकरी और मिल जाएगी। नहीं मिलेगी तो मैं कोई काम धंधा कर लूंगा। और फिर बिना नौकरी के भी हम भूखे नहीं मरने वाले। यह सब तुम मेरे लिए करोगे? तुम्हारे लिए नहीं, अपने लिए। तुम्हारे में और मेरे में कोई फर्क है? तुम मेरी अर्धांगिनी हो, लेकिन मैंने तुम्हें अपने बारे में धोखा में रखकर तुमसे शादी की। शादी की और मुझे अच्छी बीवी भी बनकर दिखाया। माया, मेरा ईश्वर गवाह है, मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं। मैं तुमसे अब भी उतनी ही मोहब्बत करता हूं जितनी हमेशा करता था, बल्कि ज्यादा। आज से पहले मैं तुम्हें सिर्फ एक खूबसूरत लड़की समझता था, लेकिन यह मुझे आज ही मालूम हुआ है कि तुम कितनी बहादुर लड़की हो। एक ऐसी बहादुर लड़की जिसने टूट जाना मंजूर किया, लेकिन झुकना कबूल नहीं किया। मुझे तुम पर गर्व है, माया।
दूंगा। वह फिर रोने लगी। देखो, अगर रोगी तो मैं असली पति बनकर दिखा। कैसे? मैं चांटा मार दूंगा। उसके होंठों पर एक हल्की सी मुस्कराहट उभरी जो फौरन लुप्त हो गई। उसने अपने आंसू पोंछ लिए। पराशर ने उसका सूटकेस उठाया और उसे कपड़ों समेत वार्डरोब में वापस झोंक दिया। अगर मुझे सजा हो गई तो? माया यूं बोली जैसे अपने आप से सवाल कर रही हो। है। ऐसा नहीं होगा। शास्त्री ने मुझे पूरा विश्वास दिलाया। फिर भी तो मैं बड़ी अदालत में अपील करूंगा। मैं शास्त्री से बड़े वकील की, मैं हिंदुस्तान के सबसे बड़े वकील की सेवाएं प्राप्त करूंगा। नहीं माया, मैं तुम्हें सजा नहीं होने दूंगा। लेकिन अगर फिर भी सजा हो गई तो वह चार छह महीने की मामूली सजा होगी। उतना अरसा मैं तुम्हारा इंतजार कर लूंगा। और जिस दिन तुम सजा काटकर बाहर निकलोगी, उस दिन मैं तुम्हें जेल के दरवाजे के बाहर खड़ा तुम्हारा इंतजार करता मिलूंगा। वह फिर रोने लगी। देखो, अब मैं सचमुच तमाचा मार दूंगा। माया ने जब अपने आंसू पोंछे तो और ज्यादा आंसू उसकी आंखों में उबल आए। पराशर उसके पास पहुंचा। उसने माया का कोट उतारकर एक ओर डाल दिया। फिर उसने धीरे से उसे अपनी बाहों में उठाया और उसे ले जाकर पलंग पर डाल दिया। उसने उसे रजाई ओढ़ा दी और रजाई पर एक मोटा सा कंबल भी डाल दिया। मुझे नींद आ जाएगी, माया ने शिकायत की। यह तो बड़ी अच्छी बात है, पराशर बोला, तुम्हें राम की बड़ी सख्त जरूरत है। लेकिन मुझे डर लगता है। किस बात से? कि मेरे आंखें बंद करते ही तुम मुझसे दूर न हो, मैं तुम्हें खो न बैठूं। ओ, मैं तुम्हारे पास हूं। मुझे विश्वास नहीं होता। पराशर ने ओवरकोट और कोट उतारकर एक ओर डाल दिया और माया के साथ लेट गया। मुझे अपनी बाहों में ले लो, माया बोली। पराशर ने धीरे से उसे अपनी बाहों में ले लिया। माया उसके साथ सट गई और धीरे से बोली, अगर मुझे नींद आ जाए तो भी मुझे छोड़कर मत जाना। लेकिन कॉफी का पानी उबल रहा होगा, पराशर बोला। उबलने दो। और मैंने भट्टी जलाने भी जाना है।
जरूरत नहीं। जो हुक्म मेम साहब। कुछ क्षण खामोशी। अजनबी एकाएक माया फुसफुसाकर बोली, तुमने अपना परिचय नहीं दिया। मेम साहब, पराशर उसके कान में बोला, मेरा नाम देवेंद्र पराशर है। माया के होंठ हौले से उसके होंठों से छुए और वह मीठे स्वर में बोली, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई जनाब। मुझे मिसेस देवेंद्र पराशर कहते हैं। फिर खामोशी। किचन में गैस पर चढ़ी केतली में पानी उबलता रहा, उबलता रहा। ऑडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं।